How's the जोश? तो कैसे है जोश? हाई है ना? तो बिल्कुल हाई रहना चाहिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का ये डिस्कशन रहने वाला है। ये है हमारा INA important news analysis, जिसको प्यार से हम लोग बैलेंस डाइट बोलते हैं। बहुत ही शानदार इसके अंदर चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसके अंदर हर एक चीज़ आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी, चाहे वो बेसिकली मेंस का क्वेश्चन हो, चाहे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हो, चाहे आंसर राइटिंग के रिलेटेड चीज़ें हो, चाहे स्टैटिक पोर्शन हो, चाहे मैप बेस्ड क्वेश्चन हो, चाहे पर्सन इन न्यूज़ हो, चाहे वोकेबलरी हो, चाहे सी सेट क्वेश्चन हो। इसीलिए इसका नाम है बैलेंस डाइट। तो आप लोगों को ये काफ़ी हेल्दी बनाने वाला है। और जैसे मैंने बोला था, कई सारे बच्चे जो है ये कमेंट करते हैं कि सर सुबह को खाना मिलना बंद हो गया है, मम्मी ये बोलती है कि बैलेंस डाइट मिल गई ना, अब खाने की जो क्या ज़रूरत है। <laughs> तो सही है, अपनी बैलेंस डाइट ये वाली लेते रहो, वो वाली डाइट अपने आप मिलनी स्टार्ट हो जाएगी अगर यहाँ पर अच्छा परफॉर्म करोगे। तो ये काफ़ी अच्छे से आप लोगों को एंजॉय करना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अभी फ़िलहाल जब आप लोग उठते हैं मॉर्निंग में, और उठने के बाद में अपनी इस चीज़ को ढंग से एंजॉय करना स्टार्ट करते हैं, तो आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की होगी, आप लोगों ने क्या, मैंने नोटिस की है, जैसे आप लोग कई बार मेल सेंड करते हो तो उसमें ये लिखा रहता है कि सर जब से सुबह उठना स्टार्ट किया है घर पे इज्जत इज्जत बढ़ गई है, पहले घर वाले इतनी इज्जत नहीं देते थे। तो यार घर वाले भी आप लोग यही चाहते हैं कि आप लोग डिसिप्लिन में रहें, वो आप लोगों से चाहते हैं कि आप लोग पढ़ लिख कर आगे बढ़ें, तो इसीलिए आप लोगों की इज्जत बढ़ना स्टार्ट हो जाती है। उन्होंने कभी देखा नहीं था आप लोगों को ये काम करते हुए, फर्स्ट टाइम आप लोग लाइफ में इतना डिसिप्लिन हुए हो। तो कोशिश करो कि अपने समय को समझो और उसको ढंग से यूटिलाइज किए हो। इसीलिए बोला गया कि जो समय को, जो समय का मोल समझे उसको समय जो है वो अनमोल बना देता है। क्योंकि आज की डेट में अगर आप लोग देखोगे, एक इंसान है जो कि नॉर्मल कोई भी काम कर रहा है, अपना मजदूरी का कर रहा है, कोई भी एक बिजनेसमैन या फिर कोई भी एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, उनमें दोनों में डिफरेंस ये है कि उनके दोनों के पास में 24 घंटे पर यूटिलाइज करने की जो पावर है वो आप लोगों को बिजनेसमैन में ज़्यादा शानदार देखने को मिलेगी। मतलब उसके टाइम की कीमत ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू एक ऐसा इंसान जो कि एक मजदूरी कर रहा है सड़क पर, उसके टाइम की कीमत के कंपेयर में। और वो ऐसा नहीं कि ऊपर वाले ने बना के भेजा है, उन दोनों की ही चॉइस है इसमें। अगर ध्यान से आप लोग देखोगे, जो बिजनेसमैन है उसकी चॉइस है और जो यहाँ पर सड़क पर काम कर रहा है उसकी चॉइस है। तो दोनों ने डिसाइड किया यहाँ पर। तो आप लोगों को डिसाइड करना है कि आप लोग अपने टाइम को कैसे यूटिलाइज करना चाहते हैं। आप लोग चाहते हैं कि पूरा दिन ऐसे ही निकल जाए, जो कि आप लोगों को मिला है उसको ढंग से निचोड़ना नहीं है पूरे दिन को, बस चल रहा है तो चल रहा है। कई तरीके के लोग आप लोगों को नजर आते हैं। कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी ज़िंदगी में से एक हफ्ता निकल जाए, एक महीना निकल जाए, उसको फ़र्क नहीं पड़ता है। कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी ज़िंदगी में से एक घंटा निकल जाए, एक दिन निकल जाए, उनको फ़र्क नहीं पड़ता है। कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी ज़िंदगी में से अगर बात करें एक एक जो मोमेंट होता है वो निकल जाए तो उनको फ़र्क पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, आप लोगों को डिसाइड करना है कि आप लोग अपने टाइम को कितनी इंपॉर्टेंस देना चाहते हैं। टाइम की कीमत रख दो। अगर आप लोगों को लग रहा है ना, तो सोचो चौबीस हज़ार आप लोगों को रुपए मिले हैं और वो आप लोगों को आज के दिन खर्च करने हैं। देखो कितने अच्छे से आप लोग इसको यूटिलाइज कर पाते हो। इससे आप लोगों की इफिशियंसी बढ़ती है, आप लोगों को नजर आएगी।
और जिस तरीके से आप लोग प्लानिंग बनाते हो, जैसे मैं बोलता हूँ कि आज का प्लान बनाया हाँ या फिर ना, वो प्लान आप लोगों को बताता है कि जो 24 घंटे आप लोग यूटिलाइज करने वाले हो ये कितने शानदार तरीके से आप लोग यूटिलाइज करेंगे, क्योंकि इसके लिए वो एक खाका तैयार करके आप लोगों को देता है। इसलिए ये 24 घंटे बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप लोगों को यूटिलाइज करने होते हैं। इसी के साथ में इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह भी आती है कि आप लोग अगर अपना कल का दिन अच्छे से रिव्यू करते हो तो वहाँ पर आप लोगों को अपनी कमियाँ मिलती हैं, वो कमियाँ आप लोगों को देखनी होती है डेली। और ईंट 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 रखकर ही एक पूरा मकान बनता है। अगर इसी तरीके से एक एक दिन आप लोग यूटिलाइज करना स्टार्ट कर दोगे तो आप लोग के गोल का मकान बन जाएगा वो। पर लेकिन 99% लोग जो हैं वो उसको सोचते ही नहीं है। दिन चला गया, बात गई, अगला दिन आया, फिर ऐसे गुजर गया, वो रुक कर सोचते नहीं है एक मिनट के लिए भी कि चल क्या रहा है ज़िंदगी में। सोचो तो सही, पेन कॉपी लेकर बैठो तो सही, लिखो तो सही अपनी चीज़ें। आप लोगों को इतने सारे लूपहोल नजर आएंगे, इतने सारे गड्ढे नजर आएंगे ज़िंदगी में, जिनको भरने का मन करेगा आप लोगों को, और वही भरने हैं, ज़िंदगी वहाँ से संवरनी स्टार्ट हो जाएगी। करके देखो, ज़िंदगी जीने में मजा आएगा। बाकी कैसी चल रही है ज़िंदगी बताओ। ज़िंदगी में जहाँ पर भी दिक्कत हो रुक कर उसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करो। कल जो भी बातें मैंने आप लोगों से शेयर की थी उसमें कई सारे बच्चों के जो हैं कमेंट आए, कई सारे बच्चों के मेल आए। तो उसमें सबसे जो इंटरेस्टिंग बात थी ये बोला कि सर अक्सर जब लाइफ में प्रॉब्लम आती है ना तो दिमाग जो है वो बिल्कुल बंद हो जाता है। आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर बेसिकली अपने आप के अंदर ठहराव लाना पड़ेगा। यही सबसे बड़ी दिक्कत है। जब जब प्रॉब्लम आती है आपके साथ में नहीं अकेले, सबके साथ में होता है। जब तक आप लोग प्रॉब्लम से बाहर निकल कर थर्ड पर्सन की तरीके से नहीं देखना सीखोगे प्रॉब्लम को, तब तक वो प्रॉब्लम जो है उसका सोल्यूशन निकाल ही नहीं पाओगे। और ये नेचर आप लोगों को डेवलप करना पड़ेगा, ये कहीं ऊपर से कोई सीखे नहीं आता है, ये यहीं पर ही आप लोगों को डेवलप करना पड़ता है। इसीलिए कहते हैं कि जो लीडरशिप की क्वालिटी है वो आसानी से आप लोग अपने अंदर डेवलप कर सकते हो। तो ये सोचो, इन चीज़ों को इंप्लीमेंट करना स्टार्ट करो, ये सारी चीज़ें ता उम्र काम आने वाली है। और जो टाइम पर उठकर वीडियो देख रहा है सही तरीके से अपना अच्छे से एंजॉय कर कर, वो अपनी पीठ थपथपा लेना, क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं ये काम करना पर उनसे हो नहीं पाता है। तो ये भी अपने आप में एक अचीवमेंट है। ओके, <clears throat> इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है ये, हमारे बीच में नहीं रही और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में बताइए तो देखता हूँ कौन सही यहाँ पर बता पाता है। ओके, तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। बाकी मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था, आप लोगों को याद होगा कि जो अभी हम लोगों ने सेंट्रल जो विजिलेंस कमिश्नर है यहाँ पर बेसिकली केंद्रीय सतर्कता आयोग, उसके द्वारा एक वीक सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो यहाँ पर हमारे इसलिए फैमिली मेम्बर हैं, उनके द्वारा अपना ये सर्टिफिकेट जनरेट किया गया। तो आप लोग भी जनरेट कर सकते हैं इसको जाकर, अगर आप लोग जनरेट करना चाहते हैं सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, तो ये आप लोगों को पर्टिकुलर वेबसाइट देखने को मिलेगी। यहाँ पर अगर आप लोग देश के नागरिक हैं या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो आप लोग यहाँ पर अपनी डिटेल डालकर आप लोग भी अपना सर्टिफिकेट जो है वो यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। एक तरीका पार्टिसिपेशन है, तो अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोग करना है तो आप लोग करके देखिएगा, अच्छा लगे तो बढ़िया बात है और नहीं लगे तो रहने देना, <laughs> ठीक है, और नहीं लगे तो छोड़ दो कि रात गई बात गई। तो इस तरीके से तो सारी चीज़ें हैं ज़िंदगी में, ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड है कि आप लोगों को डिसीजन क्या लेना है। मैक्सिमम लोग जो हैं वो डिसीजन लेने में डरते हैं, तो डिसीजन लेना सीखो, फिर आप लोगों के सामने आप लोगों को रिजल्ट नजर आएगा ज़िंदगी के अंदर में। फीडबैक जरूर दिया करो, जैसी भी वीडियो लगती है अच्छी या बुरी, इसके बारे में बता दिया करो।
लाइक या डिसलाइक कर कर। बाकी कल की जो वीडियो थी वो अपलोड कर दी थी मंथली एग्जैक्ट आप लोगों की साढ़े आठ बजे, तो ये आप लोगों के सामने, इसको आप लोग जाकर जरूर देखिएगा। किस किस ने देख लिया वैसे ये बताइए कैसी लगी, मज़ा है ना? बहुत ही तसल्ली में वीडियो बनाई जाती है यार, बहुत टाइम लगता है इसके अंदर में, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से एंजॉय कर लिया करो। और यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी है आप लोगों के सामने, ये भी आप लोग देखते हैं जो कल मैंने डिस्कस की थी। तो ये लेक्चर भी शेयर करते रहता हूँ टेलीग्राम पर और पीडीएफ वगैरह, ताकि आप लोग अपनी पढ़ाई को एक सही डायरेक्शन दे सको। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं, अच्छे से चीज़ों को एंजॉय करते रहो, फिर बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के सामने आती हैं जिनसे सीख कर आप लोग को आगे बढ़ना होता है। पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मियां इमरान खान जो हैं वो बाल बाल बच गए। उनका असैसिनेशन करने की कोशिश की गई, यानी कि उनकी हत्या करने का अटेम्प्ट किया गया, वो बाल बाल बचे। बोला कि इसलिए मारना चाहते थे क्योंकि वो लोगों को मिसलीड कर रहे हैं, यानी कि गलत तरीके से लोगों को, एक तरीके से नहीं, एक जो गलत इन्फॉर्मेशन दे देकर लोगों को अपने फेवर में लेने की कोशिश कर रहे हैं, गवर्नमेंट के एंटी में जाकर यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर इनके ऊपर ये इस तरीके का अटेम्प्ट किया गया। पाकिस्तान की खस्ता हालत हो चुकी थी, आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान के ऊपर काफ़ी कर्जा था। अब तक जो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में था, उससे बाहर निकला थोड़ा यूएसए के सपोर्ट से, क्योंकि यूएसए जो है वो एक तरीके से जिसको सपोर्ट कर देता है तो यूएसए दिल खोलकर सामने आता है। दूसरा इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पर बहुत तकड़े वाली बाढ़ आई, यानी कि फ्लड आई, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है लोग जो है दाने दाने के लिए मोहताज हो गए। और यहाँ पर इससे भी पहले कंडीशन यहाँ पर जो बची हुई थी वो ये थी, कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पर ग्राउंड लेवल पर बहुत खस्ता हालत देखने को मिली थी। और फिलहाल के टाइम पर अनस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। इनका कोई भी मिनिस्टर अगर देश के बाहर में जाता है तो उनको गालियाँ दी जाती हैं। सोचो किसी पर्टिकुलर कंट्री का मिनिस्टर जो है बाहर जा रहा है और उनके जो लोग हैं वहाँ पर, जो लोकल लोग हैं, वो उनको गाली दे रहे हैं, चोर आ गया, चोर आ गया, और उल्टी सीधी गालियाँ दे रहे हैं। इससे इज्जत देखो देश की कितनी बनी हुई है। तो ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी होती है उसकी वजह से इकोनॉमिक अनस्टेबिलिटी आती है, और इकोनॉमिक अनस्टेबिलिटी जब आती है तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ता है, और इसकी वजह से जो इन्फ्लेशन भी बहुत ज़्यादा बढ़ता है और देश के अंदर में काफ़ी लार्ज स्केल पर प्रोटेस्ट होता है। ये ऐसा ही पैटर्न हर एक उस देश में आप लोगों को देखने को मिलेगा जहां पर पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है। इसलिए कहा जाता है कि पॉलिटी जो है वो इकोनॉमी की गार्जियन है, यानी कि इकोनॉमी को प्रोटेक्ट करके रखेगी पॉलिटी। अगर पॉलिटी उस पर्टिकुलर कंट्री का पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो स्टेबल है तो उस कंट्री की अर्थव्यवस्था भी आप लोगों को मोर और लेस अच्छी आप लोगों को लगभग नजर आएगी एज कंपेयर टू उन देशों के जिसमें एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, क्योंकि वहीं पर ही लोग जो हैं वो आकर इन्वेस्टमेंट भी करते हुए नजर आएंगे। आज की डेट में ये कंडीशन है कि यहाँ पर कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले एक हज़ार बार सोचता है कि पता नहीं कब यहाँ पर प्रोटेस्ट होने स्टार्ट हो जाए और कब दिक्कतें यहाँ पर झेलनी मिल जाए। तो इसलिए यहाँ पर किसी भी देश के आगे अच्छे फ्यूचर भविष्य के लिए एक पर्टिकुलर स्टेबल पॉलिटिकल सिस्टम काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। और अगर उसमें भी डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम हो, जैसा कि हमारे देश का है कि ईजिली ट्रांसफॉर्म हो जाता है, जो भी जीत कर आता है दूसरे को पावर देकर निकल जाता है, तो फिर तो कहने ही क्या। तो ये एक ऐसा उदाहरण है आप लोगों के सामने जीता जागता।
कि दो देश एक साथ में आज़ाद हुए 1947 में और एक साथ में आगे बढ़े और एक कहाँ पहुंच गया और दूसरा कहाँ रह गया। उन्हें डायलॉग, हम कहाँ पहुंच गए तुम कहाँ रह गए, थ्री इडियट का, ठीक है। <laughs> तो वो वाली बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसीलिए यहाँ पर जब भी कभी भी इलेक्शन होते हैं तो ध्यान रखा करो कि एक स्टेबल पॉलिटिकल सिस्टम को आप लोगों को वोट देनी है ताकि आप लोगों के फायदे के बारे में यहाँ पर चीज़ें आगे की जा सकें, ठीक है। तो इसके बारे में कुछ और भी बातें करूँगा अभी आप लोगों से इलेक्शन के बारे में आप लोग और समझ पाएंगे। नेक्स्ट, गुजरात के अंदर जो इलेक्शन है वो दो फेज में होने वाले हैं। तो यहाँ पर अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA के द्वारा अनाउंसमेंट इसका कर दिया गया है। याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसके द्वारा यहाँ पर ये अनाउंस की जाती है डेट। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA के द्वारा ये डेट अनाउंस की जाती है। और जैसे ही यहाँ पर ये पर्टिकुलर अनाउंसमेंट होता है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आप लोगों को वहाँ पर देखने को मिलेगा और मैक्सिमम पावर जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA के हाथ में आ जाती है। जैसे कि किसी को ट्रांसफ़र करना है या फिर कोई भी ऐसी चीज़ें। तो आप लोगों ने मूवी देखी होगी जो कि प्रियंका चोपड़ा की मूवी थी गंगा जल 2, याद है उसमें जब बोलते हैं ट्रांसफ़र करने की बात आ रही है कि आज ही डेट डिसाइड कर दी है और वो तुरंत जो है एक्शन में आ जाती है। तो ये आप लोगों को जब चीज़ें सामने देखने को मिलती हैं तो आप लोग इनको बेसिकली पढ़ रहे होते हैं, पर जब आप लोग सिस्टम में जाकर बैठोगे तो ये प्रैक्टिकली आप लोगों के सामने इंप्लीमेंट होती है, आप लोगों को नजर आएगी और आप लोग उसका पार्ट होगे। तो इसलिए अच्छे से इनको समझा करो चीज़ों को कि कैसे कैसे क्या क्या प्रोसीजर होते हैं, ताकि जब ये ज़िंदगी में आप लोगों का पार्ट बने तो इसको एंजॉय कर सको। और बाकी all the best to all of Gujarat वासी। अच्छे से यार अपना देखना कि कौन पर्टिकुलर जो इंसान है आप लोगों के अच्छे के लिए काम कर रहे हैं, एजुकेशन या फिर हेल्थ वगैरह या फिर जो भी आप लोगों की जॉब एम्प्लॉयमेंट, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए जो भी लोकल एरिया पर जो आप लोगों का जो बेसिकली एमएलए यानी कि जो भी आप लोगों का जो पर्टिकुलर जो एमएलए वहाँ पर काम कर रहा है उसको आप लोगों को देखना है ध्यान से, ठीक है। तो ये आप लोगों के हाथ में पावर होती है, 5 साल में एक बार मिलती है, तो अच्छे से यूटिलाइज करना जितना अच्छे से हो सके। बाकी यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर ये बात की जा रही है गायरो कम्युनिटी के बारे में। तो बेसिकली जो गायरो कम्युनिटी है यहाँ पर, ये अपना एक फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रही है, the rising sun water fest, जो यहाँ पर आप लोगों को 2022 का देखने को मिलेगा। और ये कहाँ पर है, ये आप लोगों को एक लेक है जिसका नाम आप लोग याद रखिएगा, ये है उमियम लेक। तो मेघालय की बात की जा रही है। तो गायरो खासी जयंता ये हिल के बारे में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा। ये मेघालय है जो हमारी कंट्री में नॉर्थ ईस्ट में एक स्टेट है, वहां से निकल कर आती है और इसके बारे में यहाँ पर ये बात की जाती है। एग्जैक्ट लोकेशन आप लोग देख सकते हैं मेघालय की। ये एक ऐसा राज्य है जो कि ओनली आसाम के बॉर्डर को टच करता हुआ आप लोगों को नजर आएगा और किसी भी बॉर्डर को टच नहीं करता है। ऐसे गिने चुने राज्य हैं। एक राज्य आप लोगों को सिक्किम देखने को मिलेगा जो कि ओनली वेस्ट बंगाल को टच करता है और किसी भी राज्य को टच नहीं करता है। क्या ऐसा कोई और राज्य है या फिर ऐसे कितने राज्य हैं हमारे देश के अंदर में जो दो स्टेट की बाउंड्री को टच करते हैं ओनली, जैसे कि गोवा हो गया यहाँ पर, जैसे कि यहाँ पर केरला हो गया। तो ऐसे कितने राज्य हैं ये आप लोगों को बताना है। तो देखता हूँ सही आंसर कौन दे पाता है।
एक मूवी आई है रिसेंटली अभी, अगर बात करूं आप लोगों से थोड़ी सी, इसका नाम है कंतारा। ये जो मूवी अगर आप लोगों ने देखी है, पहले तो ये बताओ किस किस ने मूवी देखी है, अगर नहीं देखी है तो ये मूवी आप लोग देखिएगा, आप लोग को एक पर्टिकुलर लोकल कल्चर के बारे में जानने को मिलेगा और ऐसे कल्चर हमारे देश में आप लोगों को पता नहीं अनगिनत नजर आएंगी। तो जो शब्द आप लोग सुनते हो ना, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, वो ये मूवी देख के एग्जैक्टली आप लोग समझ पाओगे कि किस तरीके से हमारे देश के अंदर में डाइवर्सिटी और किस तरीके से लोगों के जो बिलीफ हैं वो देखने को मिलते हैं। बड़े ही शानदार तरीके से इस पूरी मूवी को फिल्माया गया है यहाँ पर। और जो भैंसे की रेस जो नॉर्मली आप लोग पढ़ते हो, कंबाला के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ये बाकायदा दिखाई गई है सिस्टमेटिक वे में। मुर्गे की रेस के बारे में आप लोगों ने पढ़ा, कई सारे राज्य में कई सारे एरिया में देखने को मिलती है, वो भी यहाँ पर बाकायदा दिखाई गई है पर्टिकुलर तरीके से। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये कहीं ना कहीं हमारी कल्चर का पार्ट है, लोकल एरिया में जो लोग रहते हैं उनका बिलीफ है यहाँ पर ये। तो ये एक ऐसी चीज़ है, ऐसी ऐसी मूवी आप लोग देखा करो। ये मूवी आप लोगों को बताते हैं, अगर कल को आप लोग जाकर एस, कल को आप लोग जाकर डीएम या फिर एसपी किसी ऐसे एरिया में अगर आप लोग जाकर वहाँ पर बेसिकली होते हो सेलेक्टेड, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि लोकल कल्चर क्या है। इसमें जो फॉरेस्ट ऑफिसर है उसका रोल दिखाया गया है कि वो इस चीज़ों को ढंग से अंडरस्टैंड नहीं कर पाता है, पर बाद में चीज़ों को जो है समझने लगता है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप लोग देखोगे तो आप लोग चीज़ों को ढंग से अंडरस्टैंड कर पाओगे, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी लगी मुझे पर्सनली, आप लोगों को टाइम लगे तो देख के आना। और ऐसी मूवी सपोर्ट भी किया करो यार, क्योंकि ये वो मूवीज़ हैं जो कि हमारी सोसाइटी की कल्चर को दिखा रही हैं, और अगर हम लोग इस मूवी को सपोर्ट करेंगे तो आगे भी ऐसी मूवीज़ बनेगी, वरना अगर यहीं पर ये रुक गई तो फिर कैसे बनेगी। तो इसलिए अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसको सपोर्ट किया करो, चाहे कोई यूट्यूब पर वीडियो बनाकर आप लोगों को अच्छे से समझा पा रहा है या फिर किसी भी तरीके से आप लोग के कनेक्शन में आ रहा है, तो जहां पर लगता है काम अच्छा कर रखा है तो फीडबैक जरूर दिया करो। ओके, बहुत ही उम्दा तरीके का आर्टिकल है और डायरेक्ट आप लोगों की लाइफ से रिलेटेड ये आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि आप लोग इसमें दोनों तरीके से पार्ट, एक तरीके से इस पर्टिकुलर आर्टिकल का पार्ट है। कैसे मतलब, अगर आप लोग बात करें इलेक्शन के बारे में तो इलेक्शन में आप लोग पार्टिसिपेट करते हैं, वोट डालते हैं, उसका भी आप लोग पार्ट हैं। अगर बात करें सोशल मीडिया, फेसबुक, जो भी आज के डेट में आप लोग इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर, ये व्हाट्सएप, सारी जो ये चीज़ें यूज़ करते हैं, आप लोग इनका भी पार्ट हैं। और आप लोगों को पता है कि जब आप लोग वोट डालते हैं, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो पावर में आ जाती है, और जब वो पावर में आ जाती है वो पॉलिटिकल पार्टी पाँच साल तक फिर आप लोगों के सर पर बैठी रहती है। पर लेकिन क्या वो पावर में एक ईजी तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से आई है, या फिर आप लोगों को गलत तरीके से इन्फ्लुएंस कर कर आप लोगों के सामने यहाँ पर वो पार्टी आई है। इसी मुद्दे के ऊपर बात की गई। जो इलेक्शन बॉडीज हैं, सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है उसकी जो एल्गोरिदम है उसका गलत तरीके से इस्तेमाल हो रहा है यहाँ पर अलग अलग तरीके की फेक न्यूज़ फैलाने में। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA थे अलग अलग देश के, यहाँ पर पार्टिसिपेट किया गया। तो उसमें यहाँ पर डेमोक्रेसी के बारे में बातें की गई कि किस तरीके से आप लोगों को चीज़ों को आगे लेकर चलना है।
इंटरेस्टिंग चीज मैं आप लोगों को बताता हूँ, जैसे जैसे ये तो अपने देश का पैटर्न आप लोग देख सकते हैं, जैसे जैसे कोई इलेक्शन पास में आएगा तो आप लोगों को जो पॉलिटिकल पार्टी के जो लीडर हैं, जैसे अगर बात करें प्रेजेंट टाइम पर जो बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी हैं, बीजेपी हो गई, प्राइम मिनिस्टर modi हो गए, जैसे कि कांग्रेस हो गई, राहुल गांधी हो गए, इसी के साथ में यहाँ पर आम आदमी पार्टी होगी, अरविंद केजरीवाल हो गए, तो ये इन लीडर्स की जो वीडियोज़ हैं वो आप लोगों को शॉर्ट्स वीडियोज़ या फिर कोई भी ऐसी वीडियोज़ आप लोगों को सोशल मीडिया पर आप लोगों को नजर आनी स्टार्ट हो जाएगी उनके अच्छे कामों की। तो ये क्या हो गया, ये एक तरीके से आप लोगों को इन्फ्लुएंस करने का तरीका होता है। कई सारी ऐसी फेक वीडियोस भी फैलाई जाती हैं जिसमें एक लीडर की इमेज को नेगेटिव दिखाने की कोशिश की जाती है, वो जाने और अनजाने में आप लोगों के सबकॉन्शियस माइंड के अंदर में ये डालने की कोशिश की जाती है कि ये इंसान जो है ये सही नहीं है और इसको वोट न देना। यानी कि आप लोगों के बिहेवियर को सोशल मीडिया के थ्रू हैंडल करना, आप लोगों को ऐसी ऐसी चीज़ें दिखाना जिससे कि आप लोग फोर्स हो जाओ एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी को वोट देने के लिए, ये ऑल ओवर वर्ल्ड में आज की डेट में एक एजेंडा की तरीके से इस्तेमाल किया जाता है इलेक्शन से पहले। और इसी के बारे में <coughs> काफ़ी सारे नेगेटिव आप लोगों को बेसिकली <coughs> चीज़ें देखने को मिली थी जब यूएसए के इलेक्शन हुए थे 2016 में और डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं जो जीत कर आए थे। सेम पैटर्न आप लोगों को उस टाइम पर देखने को मिला था, बहुत ही ज़्यादा तगड़े तरीके की वहाँ पर उस टाइम पर ये चीज़ें यूज़ हुई थी। तो इसलिए यहाँ पर इसके ऊपर काम करना जरूरी है और इसी के ऊपर यहाँ पर बेसिकली ये बात भी की गई है, यानी कि अगर अगर इलेक्शन को आप लोग को इंक्लूसिव बनाना है तो ये जरूरी है कि आप लोग लोगों को प्रॉपर एक सिस्टमेटिक वे में उनको गाइड करें और उनको बताएं क्या सही है और क्या गलत है। क्यों? क्योंकि हमारी कंट्री में आप लोगों ने सुना होगा सुप्रीम कोर्ट के कई सारे जजमेंट हैं कि लोगों को पता होना चाहिए कि हमारा नेता जो है वो कितने मर्डर कर चुका है, हमारा नेता जो है वो कितने पैसे कमा चुका है, हमारा नेता जो है वो कितना पढ़ा लिखा है। तो ये सारी कुछ ऐसी बातें हैं कि नेता के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जब तक पब्लिक में नहीं आएगी तब तक कैसे उस नेता को हम लोग वोट देकर अपना नुमाइंदा बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग समझिए, तो उसके बारे में जनता को पता होना चाहिए। रिप्रेजेंटेटिव किसको बनाते हैं, आप लोग डायरेक्ट तो जाकर बैठते नहीं है। हमारे देश में जो डेमोक्रेसी है वो आप लोगों को लोकतंत्र ऐसा देखने को मिलेगा जहां पर हम लोग पार्टिसिपेट करते हैं इनडायरेक्ट वे में, यानी कि अपने चुने हुए लोगों को हम लोग पार्लियामेंट में और स्टेट के अंदर में जो असेंबली है वहां पर भेजते हैं और वो फिर हमारे लिए लॉ यानी कि कानून बनाते हैं जो हमारे ऊपर इंप्लीमेंट किए जाते हैं। तो अगर सही इंसान को हम लोग वहां पर नहीं भेजेंगे तो फिर दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो इसी के चलते सोशल मीडिया का इस्तेमाल जो है वो पॉजिटिव वे में होना चाहिए ताकि इलेक्शन को ढंग से मैनेज किया जा सके। तो इसी मुद्दे के ऊपर यहाँ पर ये सारी बातें की गई। तो ये जीएस पेपर टू के अंदर में काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है, खासकर इलेक्शन में जब रिफॉर्म के बारे में बात करते हैं तो ये भी याद रखिएगा। इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो यहाँ पर अभी यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर आप लोगों को देखने को मिली जो इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज की, ये आप लोग याद रखिएगा, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के अंदर में ये होस्ट की गई इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA के द्वारा, तो इसलिए आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जो कॉन्फ्रेंस थी यहाँ पर ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगी जो समिट फॉर डेमोक्रेसी थी उससे यहाँ पर यूएसए के साथ में आप लोगों को कनेक्ट नजर आती। और यहाँ पर बेसिक फोकस ये कि कैसे फेक न्यूज़ को एल्गोरिदम का इस्तेमाल कर कर जो लोगों के सामने लाया जाता है उसको कैसे रोकना है, ये इसका पूरा फोकस यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा सकता है। ये ये जो स्टार्ट की गई थी यहाँ पर समिट फॉर डेमोक्रेसी, आप लोगों को याद होगा, मैंने उस टाइम पर आप लोगों को पढ़ाई भी थी। ये यूएसए के जो प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड सॉरी ये जो बाइडन साहब, इनके द्वारा स्टार्ट किया गया था, ठीक है, ताकि उसको सोसाइटी को, गवर्नमेंट को, लोगों को साथ में लाया जा सके जो कि यहाँ पर गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं और एक तरीके से डेमोक्रेसी में विश्वास रखते हैं। तो यहाँ पर एजेंडा ये था कि कैसे डेमोक्रेसी को रिन्यूएबल करना है, आप रिन्यू करना है। आप लोगों को एक बात बता दूं, यहाँ पर यूएसए अपने आप को दुनिया का पिताश्री बताता है, वो चाहता है कि सब जगह ह्यूमन राइट जो है एक तरीके से वो सही से इंजॉय करते रहें लोग, और इसी के साथ में डेमोक्रेसी रहे यहाँ पर। पर लेकिन अगर एक पैटर्न देखोगे, ये इतना दोगला देश है यहाँ पर, ये ओनली उन्हीं देशों के ऊपर फोकस करता है जहाँ से इसको कुछ फायदा होता है। अभी आप लोग म्यांमार में देखो, म्यांमार में ह्यूमन राइट कहाँ चले गए, अफगानिस्तान में ह्यूमन राइट कहाँ चले गए, तो आप लोग देखते हैं ये कई जगह ऐसी हैं जहां पर ये कुछ बोलता ही नहीं है, वहां पर बस दूर दूर से स्टेटमेंट निकल कर आती रहती है। पर लेकिन जहां पर इसका फायदा होता है वहां पर ये सर देकर घुस जाता है, क्या कि वहां पर उसको लगता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ फायदा देखने को मिलेगा, या तो अपनी जो आर्म इंडस्ट्री है वहां पर उसको सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा, यानी कि अपना व्यापार बढ़ाता हुआ नजर आएगा। तो यूएसए के प्रेसिडेंट भी आप लोगों को डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में अपने व्यापारी जो भाई भाई बहन है उनके, उनको सपोर्ट करते हुए यहाँ पर नजर आते हैं। तो समिट जो है उसके द्वारा दो प्लेटफॉर्म यहाँ पर डेवलप किए जा रहे हैं, जिसके द्वारा यहाँ पर एक तरीके से जो फोकल ग्रुप और इसी के साथ में डेमोक्रेसी जो कोहरेट, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ताकि यहाँ पर एक तरीके से फैसिलिटेट किया जा सके किस तरीके से चीज़ों को आगे लेकर चलना है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक ऐसी चीज़ है जिसको जरूरी है ढंग से लेकर चलना। और खासकर अगर बात करें, अगर आज की डेट में जो फॉल्स इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फैलाई जाती है अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, तो उनको यहाँ पर अगर रोका नहीं जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सोशल मीडिया में जब इलेक्शन इस्तेमाल किया जाता है, सॉरी इलेक्शन में जब सोशल मीडिया इस्तेमाल किया जाता है तो क्या क्या प्रोज और कौन सा आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो किस तरीके से चीज़ों को मैनिफेस्ट किया जा रहा है, पब्लिक डोमेन में कैसे रखा जा रहा है, किस तरीके से इंफॉर्मेशन पहुंचाई जा रही है, लोगों की प्रॉब्लम को एड्रेस किया जा रहा है। पर लेकिन पोलराइजेशन, इसी के साथ में मिसरिप्रेजेंटेशन और वोटर को इन्फ्लुएंस करने के लिए दुनिया भर की उल्टी सीधी चीज़ें भी यहाँ पर बोली जाती है। तो सोशल मीडिया आज की डेट में एक ऐसी चीज़ हो चुकी है जिसका इस्तेमाल जो है जितने खतरनाक तरीके से चाहे उतने खतरनाक तरीके से किया जा सकता है, लोगों के माइंडसेट को एक तरीके से उन्हें इन्फ्लुएंस करने के लिए। तो वेपन की तरीके से कई बार इस्तेमाल किया जाता है, जो कि यहाँ पर ये न्यूज़ होती है। और ये इस तरीके की जो न्यूज़ होती है ये कहीं ना कहीं एक तरीके से किसी एजेंडा के थ्रू यहाँ पर फैलाई जाती है। इनके अंदर में फैक्ट्स आप लोगों को प्रॉपर देखने को नहीं मिलेंगे और फॉल्स इन्फॉर्मेशन जितनी ज़्यादा यहाँ पर रहेगी उतना ही ज़्यादा लोग पोलराइज होकर अपने काम से जो है वो डाइवर्ट होते हुए नजर आएंगे। तो इसीलिए अगर आप लोग बात करें हमारे देश के बारे में, जब आप लोग बात करेंगे तो कई सारे आप लोगों को यहाँ पर जो पर्टिकुलर कानून के अंदर में कई सारे प्रोविजन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। Representation of the people act के बारे में जब आप लोग बात करते हैं, जिसको आप लोग आरपीए तो 1951 और जो यहाँ पर 52 है, अगर सॉरी 1951 और जो 50 है उसके बारे में बात की जाए तो कई सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसमें जो आप लोगों को 1950 वाला नजर आता है वो तो जनता के लिए है कि जनता के लिए वोट तैयार करना, प्रॉपर सिस्टमेटिक में उनका रजिस्ट्रेशन करना। और जो 51 वाला है यहाँ पर ये हमारे पॉलिटिशियन के लिए होता है, यानी कि दोनों के गले में लगाम रखने की कोशिश की जाती है इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA के द्वारा, ताकि सही तरीके से चीज़ें चलती रहे। तो यहाँ पर जो मीडिया रेगुलेशन करने की बात आती है तो वो 51 में है, अगर कोई आप लोगों से पूछे, क्योंकि <clears throat> यूज जो किया जाता है वो हमारे पॉलिटिशियन के द्वारा किया जाता है। तो उसमें बात की जा रही है कि कोई भी ऐसी चीज़ डिस्प्ले करने से मना की जाती है 48 आवर बिफोर, जो कि यहाँ पर पोल के कंक्लूजन के बारे में बताए, यानी कि पोल हो चुका है उसके कंक्लूजन के बारे में बता रहा है कि ये जीत कर आ गया, ठीक है। तो ये ऐसी चीज़ें 48 आवर बिफोर यहाँ पर ये एक तरीके से इसको रोका जाता है ताकि कोई भी दिक्कत यहाँ पर देखने को न मिले, ठीक है। तो ये सोचेगा। इसी के साथ में ये सारी मीडिया के ऊपर रिस्ट्रिक्शन है, यहाँ पर एग्जिट पोल यहाँ पर ड्यूरिंग द इलेक्शन, तो उसके ऊपर एक टारगेट रखा जाता है ताकि कोई दिक्कतें ना देखने को मिले। प्रिंटिंग और पब्लिश करना किसी भी तरीके के पंपलेट यहाँ पर प्रीवियस गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर रोकने की कोशिश की जाती है ताकि वो पोल को इन्फ्लुएंस ना कर सके। तो सोशल मीडिया या फिर मीडिया का आप लोग एज सच इस्तेमाल जो है वो काफ़ी सोच समझ कर करने की यहाँ पर बात की जाती है, जो कि जरूरी भी है। और अगर ऐसा नहीं होगा तो बहुत सारी दिक्कतें जो हैं वो आप लोगों को देखने को मिलेगी। पूरा पॉलिटी का एक चैप्टर आप लोगों का कवर हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA का एक ओवरव्यू आप लोगों को मिल जाएगा। क्या है इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA? हमारी कंट्री में एक संवैधानिक यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, मतलब इसके बारे में संविधान में लिखा हुआ है और जिसके बारे में संविधान में लिखा होता है उसको हम लोग संवैधानिक बॉडी यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बोल देते हैं। इसी को पावर दे रखी है कि भाई साहब इलेक्शन वगैरह तुम ही कंडक्ट कराओ। तो ये सारे इलेक्शन जो है election commission of India conduct कराता है और प्रॉपर अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल हैं 324 से लेके 329 तक का, जिसमें पावर, फंक्शन, क्या क्या टेन्योर, एलिजिबिलिटी क्या क्या रहनी है कमीशन की, सारी बातें उसमें लिख रखी है। तो क्या ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है? जी हाँ, ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है और इसी आर्टिकल के साथ साथ में क्वेश्चन भी आप लोगों को इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा। बात की जा रही है कि discuss the power and limitation of the election commission of India in conducting the free and fair election. तो ऐसे क्वेश्चन भी अगर आप लोगों से पूछ ले कोई कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने में भारत के चुनाव आयोग की शक्तियों और सीमाओं की चर्चा करें, तो ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होगा। स्टेट पीसीएस की अगर तैयारी कर रहे हैं तो 150 शब्द में लिख लेना, और अगर UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो 250 शब्द में आप लोगों को आंसर देना है, ठीक है। तो इसको पार्टिसिपेट जरूर करना। जो बातें मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं वो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। कई सारे यहाँ पर एक तरीके से लिमिटेशन भी है, जैसे कि हम लोगों ने कई बार सुना है कि जो बॉन्ड होते हैं, अभी बॉन्ड इशू किए जाते हैं पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा चंदा इकट्ठा करने के लिए, उन बॉन्ड को लेकर इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA कई बार कहता है कि आप लोगों को यहाँ पर इनके अंदर ट्रांसपेरेंसी रखनी चाहिए, क्योंकि जो पॉलिटिकल पार्टी पावर में होती है चंदा सबसे ज्यादा उसी को मिलता है, औरों को चंदा नहीं मिलता है। सबसे बड़ी दिक्कत ये देखने को मिलती है। दूसरा एक काफी बड़ा जो इंपॉर्टेंट मुद्दा है यहाँ पर वो है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को लेकर। सर कई बार इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA ये बोलता है कि भाई साहब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को आप लोग पार्लियामेंट में कानून पास कर कर एक लॉ बना दो ताकि उसको ढंग से इंप्लीमेंट किया जाए, और अगर कोई उसको फॉलो नहीं करता है तो उसको उठाकर जेल में डाला जा सके या फिर उसकी पॉलिटिकल पार्टी से उसको बर्खास्त किया जा सके। पर लेकिन ये कहीं ना कहीं इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA की बातें जो हैं वो कंटिन्यूअसली यहाँ पर इग्नोर करते रहते हैं, क्योंकि इससे उनके ऊपर तलवार लटक जाती है। तो ये यहाँ पर कई सारी लिमिटेशन है इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA की, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। पर लेकिन अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो मैं आप लोगों को बता रहा हूं, ये कम से कम छह आर्टिकल जो कि इंपॉर्टेंट है, और ये पार्ट 15 यानी कि 15वें पार्ट में आप लोगों को देखने को संविधान के अंदर मिलते हैं। आर्टिकल 324 बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। सारी पावर जितनी होती है कि किसी पर्टिकुलर इलेक्शन को सुपरिंटेंडेंट करना है, डायरेक्शन करना है, कंट्रोल करना है, ये सारी पावर आर्टिकल 324 में से इलेक्शन कमीशन ऑफ INDIA के पास में आती है। एक काफी इंटरेस्टिंग आर्टिकल जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए और यहां से क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। बात करते हैं आर्टिकल 329 के बारे में। ये साफ साफ बोलता है कि आर्टिकल 329 की बार करता है इंटरफेरेंस बाय द कोर्ट, यानी कि कोई भी कोर्ट जो है इलेक्ट्रोल मैटर में इंटरफेयर नहीं करेगा। मतलब सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट नहीं आएंगे यहाँ पे, नहीं आएंगे भाई। क्यों नहीं आएंगे अभी बताता हूं। देखिए कल को चलकर मान लीजिए कोई एक राज्य है जिसका नाम है ए, उस राज्य में इलेक्शन करवाने की बात कर दी है कि भाई साहब एक महीने के अंदर अंदर इलेक्शन कंडक्ट कराने हैं। कोई ऐसा इशू मच गया है यहाँ पर जिसकी वजह से केस जो है वो कोर्ट में पहुंच गया। एक महीने में इलेक्शन करवाने थे और कोर्ट का फैसला आ रहा है पांच साल बाद में, यानी कि फिर से इलेक्शन कराने का टाइम आ गया, तो यहाँ तो हो हाल ही इलेक्शन। तो इसीलिए कोर्ट को इलेक्ट्रोल प्रोसीजर में इंटरफेयर करने से मना किया जाता है जब तक कि इलेक्शन जो है वहां पर कंप्लीट न हो जाए। अगर उसके बाद किसी को जाना है तो वो कोर्ट का दरवाजा खटखटाए, पर उससे पहले यहां पर चीजें नहीं होगी क्योंकि पूरा इलेक्शन भी कंडक्ट कराना होता है। ठीक है, एक काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है 325। ये आर्टिकल ये बोलता है कि no person to be eligible और इंक्लूजन, यानी किसी पर्सन को इनएलिजिबल इनएलिजिबल या फिर इंक्लूजन यहां पर बात की जा रही है, no person to be ineligible for inclusion और to claim the included a special electoral on the ground of religion, race, sex या एक, एक तरीके से कास्ट वगैरह। आसान शब्दों में समझाता हूं, ऐसी उल्टी सीधी भाषा में मत जाइए। कोई भी इंसान को इलेक्ट्रोल के अंदर में जहां पर नाम लिखा होता है कि तुम वोट डाल सकते हो या फिर नहीं डाल सकते हो, अगर वो रिलीजन के बेस पर या सेक्स के बेस पर, कास्ट के बेस पर, किसी पर्टिकुलर तबके के बेस पर उसको उसके अंदर डाला या फिर निकाला नहीं जाएगा। उसका एक ही क्राइटेरिया है एडल्ट सफरेज, और वो है 18 साल से ऊपर या फिर 18 साल अगर एज आ चुकी है तो आप लोग वोट डाल सकते हैं। तो आर्टिकल 326 यहां पर बोलता है दोनों के लिए यहाँ पर हाउस ऑफ द पीपल और लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी कि राज्य और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों के लिए यहाँ पर बातें करता है। ठीक है, यानी कि दोनों के लिए आप लोगों को देखने को मिलेगा, स्टेट और उसके लिए भी, सेंट्रल के लिए भी। आर्टिकल 327 यहाँ पर पावर देता है पार्लियामेंट को कि कानून बना दो, किसके लिए, इलेक्शन कमीशन के लिए यहाँ पर। तो ये प्रोविजन जो भी इलेक्शन से रिलेटेड कानून होते हैं वो पार्लियामेंट बनाएगी, तो क्या स्टेट नहीं बनाएगी? आर्टिकल 328 बोलता तो है स्टेट भी बना सकती है, पर लेकिन कहाँ, म्युनिसिपैलिटी और पंचायत के इलेक्शन जो हैं वो स्टेट इलेक्शन कमीशन के द्वारा ही कंडक्ट कराए जाते हैं। तो यहां पर ये भी अपना कानून बना सकते हैं। आगे यहां तक समझ में? अब कुछ और बातें कर लेते हैं। वन इलेक्शन कमीशन और टू इलेक्शन कमिश्नर ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। छह साल टेन्योर रहता है या फिर पैंसठ साल जो भी पहले हो जाए, यानी तो, तो छह साल हो गए उसके काम को या फिर पैंसठ साल पूरी हो चुकी है, तो जो भी पहले हो जाए वही माना जाएगा उसका वहां पर टाइम ड्यूरेशन। इंजॉय करते हैं सेम स्टेटस और सैलरी भी इनको इक्वल मिलती है जितना जज ऑफ the supreme court, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जज के इक्विवेलेंट यहाँ पर इनको अच्छी खासी सैलरी दी जाती है ताकि एक इंडिपेंडेंट तरीके से काम कर सके, किसी के कंट्रोल में आकर काम न करें। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को रिमूव किया जा सकता है, जी हाँ बिल्कुल ऐसे ही रिमूव किया जाता है जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव किया जाता है, यानी कि आसान नहीं है वो हटाना, ठीक है, बड़ा ही टफ प्रोसीजर है, बहुत ही एक प्रोसीजर से होकर गुजरना पड़ता है। ये ग्रांट करते हैं पॉलिटिकल पार्टी को, रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी या सिंबल अलॉट करने का काम, और कोई डिस्प्यूट यानी कि लड़ाई हो जाती है तो ये भी काम यही करते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। इसी के साथ में कमीशन जो है वो एडवाइजरी जुडिक्शन का भी काम करता है पोस्ट इलेक्शन डिस्क्वालिफिकेशन, यानी कि किसी को अगर डिस्क्वालीफाई कर दिया है तो वहां पे भी यही काम करेगा। Model of code of code of model code of conduct, <laughs> कई शब्द ना अटक जाते हैं। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो कि ये बताता है कि किसी रिलीजन को रिझाकर, किसी पर्टिकुलर दूसरे रिलीजन को गाली देकर या कोई भी ऐसी उल्टी सीधी हरकतें कर कर जिसकी वजह से सोसाइटी में गुस्सा भड़क जाए, आप वोट नहीं मांग सकते हैं। तो पॉलिटिकल पार्टी को गाइडलाइन दी जाती है कि एब्यूज नहीं करना है पावर का, और इसी के साथ में खर्चा इतना ही करना है जो लिमिटेशन यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा डिसाइड की गई है। ये सारे काम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करता हुआ नजर आता है, ठीक है। आगे पूरा समझ में तो कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो पॉलिटिका एक चैप्टर भी आप लोगों का रिवाइज हो गया और जो पॉलिटिकल न्यूज़ थी वो भी आप लोगों की हो गई, पर लेकिन ऐसे नहीं मानूंगा मैं, मैं सब क्वेश्चन पूछूंगा उसके बाद में देखते हैं कितना आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। इंटरेस्टिंग है, आर्टिकल 326, आर्टिकल 327, आर्टिकल 329, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आप लोगों को बताना है ढंग से, ठीक है। तो इनको मैच करो यहाँ पर किस किस आर्टिकल में क्या क्या लिखा हुआ है और आंसर क्या है। Only one pair, only two pair, all three pair या फिर none of the above pair. तो सही आंसर क्या है, A B C F D, बताइए बताइए सही आंसर क्या है। सही आंसर यहाँ पर ए। कैसे? ये रहे सारे के सारे आर्टिकल, मैच कर लो और आंसर को एंजॉय कर लो, ठीक है। वैसे तो इस टॉपिक का ओवरव्यू मैंने आप लोगों को दिया था, पर लेकिन अभी यहाँ पर काफ़ी डिटेल में इसको डिस्कस करूंगा। क्वेश्चन के साथ में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे कि कैसे आप लोग यहाँ पर आंसर राइटिंग का क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। जैसे कि आप लोग देखते हैं, बोला गया है right of every women to make reproductive choice without undue interference from the state. तो इसके ऊपर आप लोग कमेंट करना है, यानी कि हर एक महिला का अधिकार है कि जो भी उसके जो भी रिप्रोडक्टिव राइट होते हैं, प्रजनन, उसमें कोई भी इंटरफेयर न करे। यानी किस वुमेन को अपनी प्रेगनेंसी कंसीव करनी है, कब उसको टर्मिनेट करना है, तो यहाँ पर ये उसके खुद के अधिकार होने चाहिए, इसमें कोई आकर इंटरफेयर न करे। ये काफ़ी बड़ा केस अभी निकल कर आया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो हर एक न्यूज़पेपर के द्वारा काफ़ी डिटेल में इसको कवर किया गया और खासकर जो फोकस दिया गया है, कोई सिंगल है यहाँ पर, कोई यहाँ पर अनमैरिड है, तो यहाँ पर उनके पास भी खुद के अधिकार हैं, उनका सेफ लीगल अबॉर्शन भी अगर उनको कराना है तो यहाँ पर ये सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं कि ये उनके खुद के अधिकार हैं, आप लोगों को इसमें इंटरफेयर नहीं करना है। क्योंकि देखिए जब आप लोग जानते हैं कि कोई भी अगर वुमेन जो है वो प्रेग्नेंट होती है तो पूरा एक प्रोसीजर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। प्रेगनेंसी जो है वो नौ महीने नॉर्मली आप लोगों के सामने यहाँ पर निकल कर आती है। नौ महीने के बाद में फिर आगे भी बच्चा जो है लगभग दो से तीन साल तक जो है मैक्सिमम मदर के ऊपर डिपेंडेंट रहता है, जहां भी जाएगा माँ के पीछे पीछे घूमता रहेगा। आप लोग कई बार बोलते हैं कि अपनी माँ की पूंछ बना हुआ है <laughs> तो वो चीज़ें जो निकल कर आती हैं, ये कहने का मतलब ये कि कई सारे बच्चे आप लोगों को देखने को मिले, कोई टच भी कर देता ई ची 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 करते रहते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि वो मस्त मौला रहते हैं। तो यहाँ पर वो सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी कहीं ना कहीं महिला की आती है। अगर कोई महिला ऐसी है जो कि आज की डेट में कामकाजी महिला है, ठीक है, अगर उसको एक बच्चे को जन्म देना है तो ये समझो कि लगभग दो साल जो है वो एक तरीके से कैरियर में पीछे हट जाती है, ठीक है। इसी के साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा कई सारी अभी हमारी SLV फैमिली मेंबर भी ऐसी हैं जिनके दो दो तीन तीन बच्चे हैं और उसके बाद भी उनके द्वारा प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट की जा रही है। तो यार ये तो एक तरीके से सैल्यूट करने वाली बात है यहाँ पर, अपने आप को इतना काम करने के बाद में फिर से इस मुकाम पर लाकर रखना। और यही बात मैंने बोली थी कि मैरी कॉम जी जो है, एक बार उनकी आप लोग बेसिकली उनसे रिलेटेड जो स्टोरी है जरूर पढ़िएगा कि उनकी लाइफ में क्या क्या स्ट्रगल उन्होंने झेलने पड़े हैं। तो ये अधिकार अगर वुमेन को यहाँ पर मिलते हैं हमारे देश में तो कहीं ना कहीं उनकी ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो जाती है। तो इसीलिए यहाँ पर अभी जो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि 24 वीक जो दे रखा है यहाँ पर कि कोई भी अपनी प्रेगनेंसी को जो है बेसिकली गिरा सकता है, एक तरीके से अबॉर्ट कर सकते हैं, तो राइट ऑफ एवरी वुमेन है यहाँ पर, ठीक है, चाहे उसकी शादी हो रखी हो चाहे शादी न हो रखी हो। तो यहाँ पर मैरिटल स्टेटस यानी कि शादी का जो टैग है वो डिसाइड नहीं करेगा कि भाई साहब ऐसा कुछ होना है। आप लोग बोलोगे ऐसा कैसे बोल दिया, शादी तो हमारी कंट्री में काफ़ी इंपॉर्टेंट एक चीज़ है जिसको फॉलो किया जाता है, पर लेकिन हमारी कंट्री में लिविंग रिलेशनशिप वाली बात भी आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोला है कि आर्टिकल 21 जो है आप लोगों को अधिकार देता है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी जो है अपनी चॉइस के हिसाब से जी कर चल सकते हैं। उसमें आप लोगों को किसके साथ में शादी करनी है, किसके साथ में रहना है, किसके साथ में किस तरीके से लाइफ को एंजॉय करना है, ये आप लोगों की प्राइवेसी का भी अधिकार आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है। तो उसके अंदर भी यहाँ पर आता है, तो उसके तहत यहाँ पर ये सारी चीज़ें निकल कर आती है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अभी फिलहाल के टाइम पर अगर किसी को अपनी मेडिकल जो है प्रेगनेंसी जो है वो टर्मिनेट करनी है, और यहाँ पर पहले क्या था 1971 का जो कानून था उसमें दिक्कतें ये देखने को मिलती थी कि यहाँ पर बेसिकली ये चीज़ें अलाउ नहीं थी, ठीक है, अनमैरिड वुमेन यहाँ पर उसमें अलाउ ही नहीं थी, उनको रोका जाता था, ओनली मैरिड वुमेन के लिए यहाँ पर चल रहा था।
तो यानी कि पुरानी चीज़ें चली हुई आ रही थी, पर लेकिन फिलहाल के टाइम पर अभी यहाँ पर वो चीज़ें जो हैं वो साइड में हो गई हैं। तो जो पुराना कानून था उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है। अभी नया कानून आप लोगों को देखने को मिलेगा 2021 का, जिसमें कई सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर अभी फिलहाल उनको अलाउ कर दिया गया है। तो मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी 1971 और medical termination of the pregnancy 2021 यानी कि 2021 वाला है, उसमें आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी पैटर्न जो है वो चेंज नजर आएगा। कुछ तो टाइम बढ़ा दिया है, पहले 20 हफ्ते की यहाँ पर बेसिकली बात की जाती थी, अब इसको 24 हफ्ते की बात कर दी गई है। और 24 हफ्ते के बाद भी अगर यहाँ पर चीज़ों को चेंज करना है, ठीक है, तो यहाँ पर एक आप लोगों को देखने को मिलेगा मेडिकल प्रैक्टिशनर यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि रजिस्टर है, यानी कि रजिस्टर मेडिकल प्रैक्टिशनर। पहले यहाँ पर जो था उसको 12 वीक का टाइम दिया जाता था, और अगर यहाँ पर उससे चीज़ें चलनी है यहाँ पर फिर 20 वीक से आगे तो दो मेडिकल रजिस्टर प्रैक्टिशनर थे। अभी यहाँ पर ये 20 और 24 वीक या फिर इसके बाद वाली बातें भी यहाँ पर कर दी गई है। अभी आप लोगों को नॉर्मल तरीके से समझाऊंगा, सारी बातें आप लोगों के माइंड में क्लियर हो जाएंगी। अनमेरिड वुमेन ऑल्सो कवर, इसके अंदर में अनमेरिड वुमेन को भी कवर कर लिया गया है, जो कि पहले कवर नहीं देखने को मिलता था। सीधे सीधा क्या बोला गया, आर्टिकल 21 है संविधान का, जो उनको अधिकार देता है कि वो अपनी जिंदगी अपने हिसाब से लेकर चल सकती है, कि उनको बच्चा रखना है या फिर नहीं रखना है। और राइट टू इक्वालिटी जो कि हमारा संविधान देता है कि हर एक इंसान जो है वो इक्वल है, ये सारे आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक आप लोगों के सामने फंडामेंटल राइट है, ठीक है, तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। एक पर्टिकुलर आर्टिकल है जो कि यहाँ पर बात करता है एक तरीके से अनटचेबिलिटी के बारे में, वो आर्टिकल कौन सा है आप लोगों को यहाँ पर ये बताना है, ठीक है। तो देखता हूँ कौन सा आर्टिकल है यहाँ पर आप लोग बताते हैं। तो यहाँ पर इससे फायदा क्या हो रहा है, इससे फायदा ये हो रहा है कि वुमेन जो है वो अपनी जिंदगी को ज़्यादा बेटर तरीके से यहाँ पर एंजॉय कर पा रही है। तो इससे क्या हो रहा है, वो अपने अधिकार जो हैं उनको समझ पा रही है। और खासकर आज की डेट में अभी एक काफ़ी बड़ा मुद्दा चल रहा है जिसके ऊपर जल्दी ही कोई ना कोई डिसीजन आने वाला आप लोगों को देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में, वो है मैरिटल रेप के बारे में। ये एक ऐसा इशू है जो कि काफ़ी पर्सनल हो जाता है, यानी कि कोई पर्टिकुलर महिला, एक हस्बैंड और वाइफ है, तो वो किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे हैं, तो वहाँ पर फिजिकल जब रिलेशन की बात आती है तो वो काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से अटपटे वाली सिचुएशन हो जाती है। लोग अक्सर इसके बारे में बात भी नहीं करते हैं कि हाँ यार ये कैसे बातें की जा रही है, पर वहाँ पर भी जोर जबरदस्ती आप लोगों को देखने को मिलती है। इसको अगर आप लोगों को समझना है तो मिल्खा सिंह मूवी आप लोग देखिएगा। मिल्खा सिंह मूवी में एक सीन उनके द्वारा डाला गया उसकी सिस्टर के साथ में, जब उसके हस्बैंड की बेसिकली जो एक पर्टिकुलर एक सीन है वहां पर वो, तो उसमें दिखाया गया कि कितना ज़्यादा टॉर्चर जो है वो झेलना पड़ता है कई बार, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें भी यहाँ पर रुकनी चाहिए, तो उसके ऊपर कई सारी मुहिम जो है उठाई जा रही है। हिस्टोरिकली अगर आप लोग देखोगे तो ये सारी चीज़ें जो है हमारे देश में नॉर्मली एक तरीके से बिल्कुल ही अलग तरीके से देखी जाती हैं, पर लेकिन जैसे जैसे इसके ऊपर बातें आगे बढ़ी तो आज की डेट में इनके ऊपर बातें बढ़ती हैं। 1971 में जब कानून आया फिर यहाँ पर चीज़ें और थोड़ी सी नॉर्मल की गई। तो अबॉर्शन के कानून पहले यहाँ पर इम्प्रिजनमेंट था, वुमेन को अलाउ नहीं था यहाँ पर अबॉर्शन कराना, इलीगल हुआ करता था नाइनटीन सिक्सटीज़ में। पर लेकिन फिर चीज़ों को आगे आगे बढ़ाया गया कि ये इलीगल नहीं होना चाहिए। तीन साल तक का इम्प्रिजनमेंट था यहाँ पर, जो सेक्शन 312 इंडियन पिनल कोड भारतीय दंड संहिता के। फिर इसके बाद में चलकर यहाँ पर पर्टिकुलर कमेटी बनाई गई, शाह कमेटी है, एस एस शाह कमेटी करके थी वो।
जो कि इसके बारे में बात करती है। फिर यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी नॉर्मल की गई और अब तो आप लोगों के सामने सारी चीज़ें मैं डिस्कस कर ही रहा हूँ कि अब इसको और ज़्यादा एक ईजी बना दिया गया है। यहाँ पर इसके चलते चीज़ें देखने को मिलती है। और सबसे बड़ी बात बताऊँ, ये हमारी कंट्री का ओनली इशू नहीं है, सेम पैटर्न आप लोगों को यूएसए में देखने को मिलेगा, वहाँ भी इसको लेकर बवाल हो रहा है। यूएसए में अभी कई सारे स्टेट जो हैं वो यहाँ पर इसके ऊपर बवाल कर रहे हैं। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, कुछ कम्युनिटी ऐसी हैं जो कि अबॉर्शन को बिल्कुल गलत मानती है। उनका ये मानना है कि अगर एक बार प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है तो फिर यहाँ पर ये एक बच्चे को गिराना, सीधा सीधा ये बात निकल कर आती है कि एक इंसान की, एक छोटे बच्चे की डेथ, यानी कि एक तरीके से खूनी बन जाते हैं हम लोग इस तरीके से अगर बच्चे को जो है उसकी लाइफ को टर्मिनेट करते हैं, तो ये बिल्कुल भी यहाँ पर सही नहीं है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हैं यहाँ पर ये कई सारे इशूज जो हैं वो सामने निकल कर आते हैं, इसीलिए इन मुद्दों के बारे में यहाँ पर कई बार ऐसी बातें आप लोगों को देखने को मिलती है। तो जरूरी है यहाँ पर इसके बारे में बात की जाए। कई सारे ऐसे इश्यूज आप लोगों को देखने को मिलते हैं। अबॉर्शन खासकर दिक्कतें क्या होती है जब अबॉर्शन के बारे में बात करें, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये निकल कर आती है कि अनरजिस्टर्ड लोगों के पास में जाकर अबॉर्ट कराया जाता है चीज़ों को, ठीक है। जब यहाँ पर जिसके पास में अबॉर्शन कराया जाता है उसकी वजह से यहाँ पर कई सारी जो महिलाएं हैं उनकी जान तक चली जाती है। कई बार क्या रहता है, असम जो रीजन रहते हैं जिसकी वजह से यहाँ पर जब अबॉर्शन की चीज़ें रहती हैं तो फेल हो जाते हैं यहाँ पर कॉन्ट्रासेप्शन, ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। और जब यहाँ पर अनरजिस्टर्ड लोगों के पास में जाते हैं तो यहाँ पर वुमेन की जो मेंटल हेल्थ है उसके ऊपर भी काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है। आप लोग खुद देखो आज के डेट में कई सारे ऐसे केसेस जब निकल कर आते हैं, कॉलेजों में आप लोग कई बार देखने को मिलते हैं कि यहाँ पर कई सारी ऐसी चीज़ें निकल कर आती हैं, तो उसके बारे में अवेयरनेस भी फैलाई जाती है कि यार इन चीज़ों को कैसे रोका जाए। और खासकर माता पिता जो है काफ़ी बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं इसमें। बच्चों के साथ में कम से कम इतना फ्रैंक हो, अगर उनके बच्चे जो है अट्ठारह साल से ऊपर के हो चुके हैं तो माँ बाप को यहाँ पर उनके साथ में ये बातें जो है वो डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि अगर वो डिस्कस नहीं करेंगे तो फिर किसी और ऐसे इंसान के साथ में वो डिस्कस करेंगे जो इंसान जो है उसका गलत फायदा उठा सकते हैं। तो पेरेंट्स भी काफ़ी बड़ा रोल प्ले यहाँ पर करेंगे। पेरेंट्स में खासकर अगर बात करें, मदर जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा करीब होती है, तो वो यहाँ पर बच्चों के साथ में ये बातें डिस्कस कर सकती है। और ज़रूरी है जितने फ्रैंक तरीके से, क्योंकि ऐसा नहीं कि आज की बात है, ये लाइफ टर्म चलने वाली है। शादी होने के बाद भी बहुत सारी ऐसी बातें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। नॉर्मली कई बार जो है जो एक तरीके से जो आप लोगों ने देखा होगा, अगर आप लोगों की सिस्टर वगैरह मैरिड है तो आप लोगों ने ये चीज़ें फील की होगी कि मम्मी के साथ में काफ़ी सारी बातें शेयर करती रहती है, ठीक है। कई बार तो सास की बुराई भी करती रहती है <laughs> कि मेरी सास ये कर रही है, मेरी सास वो कर रही है। तो कई सारे ऐसे इशूज़ आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो मदर का और डॉटर का जो रिलेशन है ना वो काफ़ी ताकतवर रहता है। इसलिए कहते हैं कि जो जो बच्ची है एक तरीके से वो आगे चलकर माँ बाप का सहारा बन जाती है, भले ही बेटा ना बने, बेटा क्या हुआ शादी होगी अपनी बीवी को लेकर साइड में निकल गया, ठीक है, तो माँ बाप रह जाते हैं फिर। तो डॉटर कई बार यहाँ पर ऐसा रोल प्ले करती है। इसीलिए कहते हैं कि आज के डेट में डॉटर जो है वो ज़्यादा प्रोडक्टिव है एज कंपेयर टू एक तरीके सन के, अगर लाइफ के उस फेज में हम लोग जाते हैं जब यहाँ पर बात की बात होती है, ठीक है। तो ये सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिलती है। तो कई सारे ऐसे इशूज हैं जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो वो कमेटी का नाम जरूर याद रखिएगा, सीतालाल शाह कमेटी है, जिसके द्वारा मेडिकल टर्मिनेशन के बारे में मैंने बताया था, उसके ऊपर जो कमेटी बनाई गई थी प्रेगनेंसी को लेकर, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट एक इशू है, इसके बारे में आगे भी बात होती रहेगी, तो इसको याद रखिएगा।
अभी फिलहाल के टाइम पर ये क्वेश्चन है जो कि आप लोग को अटेम्प्ट करने हैं और ये क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को यहाँ पर देखना है। बात की जा रही है कि until nineteen sixties abortion was illegal in India. Women जो है अगर बात करें तो तीन ईयर की उनको जो है सजा मिल सकती थी और fine section 312 criminal procedure code के, ठीक है, ये बात यहाँ पर बोली गई है। तो ये वास्तव में सत्य घटना है जिसके बारे में अगर आप लोगों से बात की जाए आज के डेट में, ठीक है। दूसरा पूछा गया कि यहाँ पर medical termination of the pregnancy जो है 1971 में, तो based on the report of the, ये है किसका, सीतालाल शाह, ऐसे शाह बोला था ना मैंने, तो इसके बेस पर यहाँ पर फिर इसके अंदर में कई सारे चेंजेस लाए गए। तो यहाँ पर बोला गया कि आप लोगों statement only one, only two, both, ये फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पर इनकरेक्ट पूछा गया है, ठीक है। और इनकरेक्ट से एक चीज और याद आ गई मुझे यार, एक क्वेश्चन मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था, वहां पर इनकरेक्ट लिखा होता है और मुझे लगा कि वो करेक्ट पूछा हुआ है, ठीक है। तो जल्दबाजी में कई बार ऐसी चीजें आप लोग एग्जाम में गलत करते हैं। मैं क्यों गलत कर देता हूँ, मैं इसलिए गलत कर देता हूँ क्योंकि मेरे दिमाग में कई सारी चीजें चलती रहती हैं, ये बताना है वो बताना है, तो मैं कई बार इस तरीके से, तो वो क्वेश्चन आप लोग करेक्ट कर लेना, उसमें इनकरेक्ट पूछा गया है, ठीक है। तो उसके हिसाब से जो कल वाला क्वेश्चन था वो आप लोग समझ गए होंगे, तो उसको आप लोग करेक्ट कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर इनकरेक्ट पूछा गया है, तो इनकरेक्ट के हिसाब से अगर बात करें तो अब सही आंसर क्या होगा, अब आप लोग बताइए। तो क्या आंसर है यहाँ पर, आंसर आप लोगों को इनकरेक्ट पूछा गया तो आंसर है यहाँ पर क्या, वो है फर्स्ट सही, यानी कि इनकरेक्ट ये है। आप लोग बोलोगे इनकरेक्ट कैसे सर, पूरा तो सही है, इसलिए कहते हैं ध्यान से पढ़ना। सेक्शन 312 पर लेकिन क्रिमिनल प्रोसीजर कोड लिखा हुआ है, और मैंने पढ़ाया क्या था, मैंने पढ़ाया था इंडियन पीनल कोड, भारतीय दंड संहिता। तो ये क्या होता है, ये प्रोसीजर होता है, सजा इसके हिसाब से मिलती है, ये प्रोसीजर होता है जो फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो यानी कि कानून में लिखा हुआ है सजा इसके तहत मिलती है, पर लेकिन उस तक पहुंचने का जो तरीका है वो है सीआरपीसी। तो ये दोनों में कंफ्यूजन आप लोग नहीं होना, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बीच में आप लोगों को डिफरेंस पता होना चाहिए, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब अगर मैं थोड़ा सा इसको समझाने की कोशिश करूं तो ऐसा बोल सकते हैं कि एक इंसान ने किसी का मर्डर कर दिया, ठीक है, तो मर्डर कर दिया, यहाँ पर कोई इंसान है, इसका नाम है ए, तो जो ए इंसान को जो सजा मिलेगी वो सजा मिलेगी इंडियन पीनल कोड यानी कि भारतीय दंड संहिता के हिसाब से, ठीक है। पर लेकिन ये इसके लिए इसको जो सजा मिलेगी, इस सजा तक पहुंचाने का जो प्रोसीजर होगा कि यहाँ पर इसको सजा दी जानी है इस इंडियन पीनल कोड के तहत, पर लेकिन ये इसको प्रूफ करना, वो प्रूफ करने वाला पूरा तरीका होगा सीआरपीसी के तहत, ठीक है। तो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो है उसके तहत यहाँ पर वो पूरा प्रोसीजर चलेगा, तब जाकर इसकी सजा मिलेगी। तो ये रास्ता है और ये मंजिल है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। I hope कि माइंड में क्लैरिटी आई होगी। तो कोई भी डाउट आप लोगों को इसको लेकर नहीं होना चाहिए, जहां भी डाउट होगा उसको क्लियर करके आगे बढ़ना है, तभी चीजें लंबे समय तक याद रख पाओगे, ठीक है। तो आई माइंड में क्लैरिटी, अगर क्लैरिटी नहीं होगी फिर बोल रहा हूं उसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो माइंड में क्लैरिटी होनी चाहिए। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो कि हम लोग जाकर उनको बुलाकर लेकर आते हैं कि हम फ्री हैं, आओ और हमारे ऊपर लग जाओ।
क्योंकि हम लोग जो है तुमको अपने ऊपर हावी होने का मौका दे रहे हैं। जैसे कि हम लोग टाइम पर सोते उठते नहीं हैं, हम लोग सही तरीके से खाना नहीं खाते हैं, हम लोग एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो हमारी बॉडी में कई तरह की बीमारी होने लगती है। जैसे कि थायराइड की प्रॉब्लम हो गई, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो गई, कई तरह की सांस की बीमारी आप लोगों को देखने को मिलेगी, हार्ट की बीमारी, जैसे जैसे फैट बढ़ने लगता है, बहुत ही ताकतवर बीमारी है ये, तो आप लोग देखने को मिलेगा। कई तरह के कैंसर हमारी बॉडी में हो जाते हैं। ये सारी की सारी बीमारी जो है हमारी लापरवाही का नतीजा है और इसी बीमारी को हम लोग नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के नाम से जानते हैं। ये एक बीमारी नहीं है, ये इसका बीमारी का पूरा परिवार है। ये इतने अच्छे लोग हैं कि ये परिवार के साथ में रहते हैं। अगर किसी इंसान को, जैसे कि किसी इंसान की बॉडी पर अगर फैट हो गया तो उस इंसान को बहुत सारी बीमारी अपने आप ही गिफ्ट में मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि पूरा परिवार साथ में चलता है, इनका अकेला रहने का मन ही नहीं करता है। ये बोलता है कि तुमको ठीक है कि तुम मोटे हो गए तो कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम हो गई, अच्छा मोटे हो गए तो डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो गई, अच्छा मोटे हो गए तो थायराइड की प्रॉब्लम हो गई। तो ये पूरा का पूरा पैकेज आता है, छोटा पैकेज बड़ा धमाका। आज की डेट में हमारे देश में जो लोगों की जान जा रही है ना, छियासठ प्रतिशत जान जो है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से जा रही है। इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं, मोटे मोटे तौर पर आप लोग जब इसको देखेंगे तो आप लोग हैरान हो जाएंगे। तो ये टॉपिक जो है हेल्थ के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और ये जो नॉन कम्युनिकेबल जो डिजीज मैं आप लोगों से बोल रहा हूँ, इसके ऊपर बाकायदा आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं एग्जाम के अंदर में, और पूछे जा रहे हैं। बोला जा रहा है कि एनालाइज करना है कि क्या क्या कोज हैं, यानी किसके रीजन की वजह से होती है, क्या ट्रेंड चल रहे हैं, उन्हें ट्रेंडिंग सेक्शन होता है, कौन से ट्रेंड चल रहे हैं जिसकी वजह से ये बीमारियां फैलती हैं ये आज की डेट में, और रिस्क फैक्टर क्या है। आप लोगों को ये बताना है कि गवर्नमेंट क्या कोई स्टेप उठा रही है। गवर्नमेंट के स्टेप उठाने से क्या होता है भाई साहब, जब तक तुम स्टेप नहीं उठोगे, टाइम पर सोना उठना एक्सरसाइज करना, तब तक गवर्नमेंट कितने भी स्टेप उठाते रहे आप लोगों को कुछ नहीं होने वाला है जब तक आप लोग खुद ही स्टेप नहीं उठाओगे। ठीक है, जो टाइम पर उठ रहे हैं, टाइम पर सो रहे हैं। अब वास्तव में बता दो आप लोगों को, आप लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी बीमारियों को दूर कर रहे हुए हैं आज की डेट में। जिस तरीके का माहौल है ना आज की डेट में, आसपास में खाना पोल्यूटेड, आज के डेट में हवा पोल्यूटेड, पानी पोल्यूटेड, सारी चीज़ें आप लोगों को कहीं ना कहीं पोल्यूशन से नजर आएंगी। उस टाइम पर अगर आप लोग टाइम पे सो रहे हैं, उठ रहे हैं, पानी पी रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो आप लोग बहुत ही सही तरीके से अपने आप को थामे हुए हैं। वरना ये ढांचा आप लोगों को मिला है ना, ये बर्बाद होने में टाइम नहीं लगता है जब बीमारी इंसान को लगती है। अगर बात करें, बोला यह जा रहा है कि देखो डेटा देखना, आप लोग देखकर हैरान हो जाओगे, every two second one person under the age of seventies इसकी वजह से उसकी डेथ हो जाती है। हर दो सेकंड में एक इंसान की डेथ हो रही है, यानी कि जितनी देर में मैंने आप लोगों को ये बातें बताई उतनी देर में दो आदमी मर चुके हैं इस बीमारी की वजह से। ये ग्रेविटी है इसकी, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं। ये जब तक आर्टिकल खत्म होगा बहुत सारे आदमी निकल चुके होंगे इस बीमारी की वजह से। ये खुद इसका डेटा आप लोगों के सामने यहां पर बताया जा रहा है अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा।
86% जो डेथ हो रही है वो उनकी है जो कि काफी गरीब तबका है सोसाइटी का, जिनको यहाँ पर इसका पर्टिकुलर इलाज करवाने का मौका भी नहीं मिलता है। और खुद आप लोग देखो यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने कितनी खतरनाक बोली है, जिसको आप लोग वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, वो कितना शानदार टाइटल लेकर आई है। बोला कि इनविजिबल नंबर, किसी को दिख ही नहीं रहे हैं ये नंबर, ये ऐसी बीमारी है ये जो किसी को दिख ही नहीं रही है। 66 यानी कि छियासठ प्रतिशत जो टोटल डेथ हो रही है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से हुई 2019 में। और इसी के ऊपर रिपोर्ट में बोला गया कि invisible number, the true scale of non communicable disease, जो आज की डेट में आप लोग देखो उसके बारे में पता ही नहीं है किसी को कि कितनी बीमारी है। आप लोग खुद बताओ, अगर आप लोग नॉर्मली बात करें, दिखने में एक हष्ट-पुष्ट आदमी है कि हाँ यार कोई दिक्कत नहीं है, पर लेकिन आपके की शरीर में अगर खुद भी आप लोग देखोगे कई सारी प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। जैसे कि आंखों में प्रॉब्लम है, ठीक है, जैसे मैंने बताया था कईयों को स्किन की प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलेगी, कईयों को मोटापे वाली प्रॉब्लम नॉर्मली देखने को मिलती है, कुछ को डायबिटीज की प्रॉब्लम होगी, कुछ को सांस लेने में कई सारी दिक्कत होनी है, किसी को हार्ट की बीमारी आज के डेट में देखने को मिलती है, किसी को थायराइड की प्रॉब्लम हो रखी है। तो ये सारी ऐसी बीमारी हैं जो कि कहीं ना कहीं हम लोगों ने अपनी लापरवाही से बुलाई है और इसकी वजह से जो लोगों की जान जा रही है उसका आंकड़ा देखकर आप लोग हैरान हो जाओगे। ये डेटा आप लोगों के सामने, 60 लाख लोगों की डेथ हो गई नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से 2019 में। आप लोगों को लग रहा है कोविड नाइनटीन ने बहुत सारे लोगों को मार दिया, अरे वो तो अफवाह फैला दी यार किसी ने, उससे ज्यादा तो हम लोग हर साल मर जाते हैं। ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर, इतना तो हम लोग हर साल लपेट लेते हैं। 60 लाख लोग ये INDIA के अंदर है ओनली, ये मत सोचना दुनिया के बता रहा हूं मैं आप लोगों को डेटा। तो इससे आप लोग अंदाजा लगाइए कि किस लेवल पर हम लोग खेल रहे हैं, तो यहां से आप लोगों को समझ में आएगा। ये सारी जो बीमारी है यहाँ पर, ये आराम आराम से आराम आराम से हमारे शरीर में एंट्री करती हैं। पहले कंफर्टेबल जोन बनाती हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप लोग चिड़िया घोंसला बनाती है कहीं पर जाकर तिनका तिनका उठाकर लेकर आती है। ये तिनका तिनका यानी कि दिन दिन जब आप लोग अपनी जिंदगी जी रहे होते हैं तो दिन दिन आप लोग जो है कहीं ना कहीं अपनी जिंदगी को, अपनी हेल्थ को एक डायरेक्शन में लेकर चल रहे होते हैं। अगर आदतें अच्छी होगी तो वो डायरेक्शन ही अच्छी होगी और आदतें बुरी होंगी तो वो डायरेक्शन भी बुरी होगी। कार्डियोवास्कुलर डिजीज 25 लाख लोग निपट गए, इस सांस की बीमारी 11 लाख लोग निपट गए, कैंसर की बीमारी 9 लाख लोग निपट गए, 3.5 लाख लोग निपट गए डायबिटीज से। इससे आप लोग अंदाजा लगाइए हमारी कंट्री में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि अगर कोई थोड़ा सा हेल्दी हो जाता है, मतलब एक तरीके से फैट वगैरह चढ़ जाता है, तो उसको ज़्यादा सीरियसली लेते नहीं है। ऐसे बोलते हैं कि खाते पीते घर का इंसान है, बेटा खाते पीते कब निकल लेंगे ना पता भी नहीं चलेगा। तो अपने शरीर का ध्यान रखना एक इंसान की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर अपने शरीर का भी कोई इंसान ध्यान नहीं रख पा रहा है और अपने शरीर में बहुत सारी बीमारी लेकर बैठ गया है तो फिर वो दूसरी चीज़ों का कैसे ध्यान रख पाएगा? क्योंकि अगर फिट शरीर नहीं होगा तो कोई काम आप लोग नहीं कर पाएंगे। आप लोग खुद देखिए, जब आप लोग बीमार होते हैं तो पढ़ने का मन करता है, पढ़ने का तो दूर किससे बात करने का मन नहीं करता है ढंग से, ठीक है ना, कुछ देखने का मन करता है, और तो छोड़ दो कुछ खाने पीने का मन आप लोगों का नहीं करेगा। ये सिस्टम, ये सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके ऊपर यहाँ पर काम करना काफी ज्यादा जरूरी है। ग्लोबल लेवल पे अगर आप लोग जाएंगे यहाँ पर तो लगभग 170 लाख लोगों की जान गई। ये देखो जो मुझे थोड़ा सा हैरान कर गया, हमारी कंट्री में 60 लाख लोग जो है इस बीमारी से मर गए और हमारी अकेली कंट्री में 60 लाख मर गए और ऑल ओवर वर्ल्ड में ओनली बचे हुए 110 लाख हैं। इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या कंडीशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा खराब है, ऐसी सिचुएशन आप लोग समझ सकते हैं। डायबिटीज़ हो गई, कैंसर हो गया, रेस्पिरेटरी जो सिंड्रोम यहाँ पर, ये सारी चीज़ें आप लोगों को सामने नजर आती हैं। तो हम लोग ये टारगेट रखे हुए हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के थ्रू कहीं ना कहीं इसको मिटाएं। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जो गोल थर्ड है वो आप लोगों से बात करता है इसी तरीके से बीमारी के बारे में, ताकि बीमारी को यहाँ पर मिटाया जा सके। तो उसमें बोला गया कि रिड्यूस करना है जो डेथ हो रही है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से, ताकि आने वाले टाइम में थोड़ी सी सिचुएशन जो है वो सुधर जाए यहाँ पर, ठीक है। वैसे मैंने कुछ ये बीमारी बताई आप लोगों को, नॉन कम्युनिकेबल क्यों बोला जाता है इनको, इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये बीमारी अगर मुझे लगी हुई है तो ये मेरे पास में ही रहेगी, ये आप लोगों के पास में नहीं पहुंचेगी। अगर मेरी आंखों पर चश्मा चढ़ा हुआ है और आप लोग मेरे से बातें कर रहे हैं, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तो आप लोगों की आंखों पे चश्मा नहीं जाने वाला है उतर कर कि आप लोग अभी नंबर बढ़ गया, नहीं, ये मेरे पास में ही रहेगा। ये वरदान मुझे मिला है, ठीक है। तो जिसको मिल गया ये वरदान उसी के पास में रहने वाला है, क्योंकि मैंने इस वरदान को अपने आप बुलाया अपने पास में। लैपटॉप के ऊपर इतने घंटे बैठे रहना, ठीक है, अब जाके सुधरा हूँ जब चश्मा चढ़ गया आंखों के ऊपर में। तो इसलिए कहते हैं कि मम्मी पापा आप लोग कुछ बोल रहे हैं ना यार, उनकी सुन लिया करो, क्योंकि वो अपने एक्सपीरियंस से बोल रहे हैं, उन्होंने कुछ प्रॉब्लम फेस करी है और वो चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं ये प्रॉब्लम, ये दिक्कतें फेस नहीं करें, इसलिए वो आप लोगों से इतने प्यार से बातें करते हैं। पर लेकिन आप होगी इग्नोर कर देते हो, अपनी दुनिया में रहते हो, ये गलत बात है, तो उससे थोड़ा समझा करो। तो ये चार तरीके की नॉर्मली होती हैं, cardiovascular disease, cancer, chronic respiratory और डायबिटीज, जिसके बारे में मैंने अभी आप लोगों को बताया। बाकी और भी बहुत सारी हैं, जैसे डिप्रेशन वगैरह तो मैं काउंट ही नहीं कर रहा हूँ, जिसमें मैक्सिमम लोग आज के टाइम पड़े हुए हैं, जिनको यानी एक तरीके से एक खींच खींच कर निकालना पड़ता है कि बाहर भाई साहब डिप्रेशन में आ जाओ। छोटे छोटे बच्चे आज की डेट में कुछ कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने पढ़ना स्टार्ट किया है, अभी पढ़ना स्टार्ट भी नहीं किया। एक बच्चे का मेल आया होता, <laughs> मेल नहीं शायद इंस्टाग्राम पे मैसेज था, ये कह रहा है कि आज की डेट में सर मैं डिप्रेशन में पहुंच गया हूँ। मैंने कहा एज कितनी है? कह रहा है सर जस्ट अभी मैंने जो ट्वेल्थ पास करी है और मैं UPSC की तैयारी के बारे में सोच रहा हूँ, पर लेकिन डिप्रेशन में चला गया। <laughs> मैंने कहा करने से पहले ही चले गए भाई, अभी तो स्टार्ट होगा तो क्या हाल होने वाला है तुम्हारा। <laughs> अभी तो तुमको पता ही नहीं है कितनी सारी एनसीईआरटी है, कितनी सारी स्टैंडर्ड बुक्स हैं, कितने सारे आप लोगों को आर्टिकल्स देखने मिलेंगे, किस तरीके से एक पैटर्न में आना पड़ेगा। अभी तो डिप्रेशन स्टार्ट हुआ है, इसका मतलब तुम अभी से चले गए तो उस टाइम पे तो तुम डूब जाओगे। तो इसलिए सिस्टमेटिक वे में अपनी ज़िंदगी को समझो। देखो डिप्रेशन में कब होता है इंसान? डिप्रेशन में तब होता है जब वो किसी प्रॉब्लम में फंसा हुआ है और उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन उसको नहीं मिल रहा है। This is the reason. Normally आप लोग एक पर्टिकुलर टाइम टेबल फॉलो करना चाह रहे हो, आप लोग टाइम टेबल फॉलो नहीं कर रहे हो, डेली इरिटेट हो रहे हो, तो आप लोगों के अंदर जो है गुस्सा आने लगेगा आप लोगों को, यार ये हो क्यों नहीं रहा है। तो आप लोगों को क्या सोचना है, गुस्से के बारे में नहीं सोचना है, आप लोगों को ये सोचना है कि इसका रीजन क्या है, ये हो क्यों नहीं रहा है। तो इसका मतलब ये कि कहीं और आप लोग ज़्यादा टाइम खराब कर रहे हैं, जहां पर आप लोग ज़्यादा टाइम खराब कर रहे हैं वो टाइम कौन सा है। इसीलिए मैंने टेलीग्राम पर आप लोगों को याद होगा एक सीट शेयर की थी, फिर से टाइम लगेगा फिर से शेयर कर दूंगा। उसमें 24 घंटे आप लोगों के सामने रहते हैं, या फिर ए फोर साइज की सीट पर आप लोग खुद भी लिख सकते हैं।
24 घंटे में कुछ सात दिन बैठकर, सात दिन क्या तीन दिन में आप लोगों के चक्षु खुल जाएंगे। वैसे <laughs> सात दिन कर लो तो और ज्यादा अच्छे से खुल जाएंगे। ये देखो बैठ के कि कहाँ कहाँ आप लोग कितना टाइम जो है वो वेस्ट कर रहे हो, यानी कहाँ कहाँ कितना टाइम जो है वो आप लोग बर्बाद कर रहे हो, वो आप लोगों को पता चल जाएगा। घंटे भरते रहना उसमें, इस घंटे में ये किया, उस घंटे में ये किया, इस घंटे में ये, टोटल मिलाकर आप लोग जब देखोगे ना and at the end of the day आखिरी में आकर, तो टोटल मिलाकर आप लोग ना, वो नहीं कहते कि एक तरीके से दाने चुगते हुए फिरोगे, जिसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा यार इन घंटों में हम लोग पढ़े हैं, कहीं से तीन मिनट निकलेगी, कहीं से चार मिनट निकलेगी, आप लोग ये पढ़ाई की, ठीक है। तब जाकर आप लोग देखोगे आज तो पूरे घंटे में दो ही घंटे, पूरे मतलब पूरे दिन में दो ही घंटे पढ़े, चौबीस घंटे में से दो ही घंटे पढ़े, हमको तो लग रहा था हम लोगों ने बहुत पढ़ लिया, बीच में दबाकर मोबाइल चला रहे थे। तो ये आप लोगों को दिखने को मिलेगा। डिप्रेशन का मेन रीजन ये कि अपने टाइम को मैनेज नहीं करना। देखिए टाइम इतना ही रहेगा आप लोगों के पास में, इतना ही रहने वाला है, हर एक इंसान के पास में चौबीस घंटे हैं, पर लेकिन आप लोग अपने आप को मैनेज कर पा रहे हो उस टाइम के हिसाब से। ऐसा तो नहीं मेरे पास में पच्चीस घंटे हैं, या modi जी के पास में तीस घंटे हैं, या उसके इलोन मस्क के पास में पचास घंटे हैं, सबके पास में चौबीस घंटे होते हैं ना। एक इंसान जो है वो शानदार काम कर रहे, कर नहीं रहा, रीजन क्या है? वो अपने टाइम के हिसाब से अपने आप को मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। टाइम को मैनेज नहीं कर सकते, चौबीस घंटे रहने वाले हैं, पर अपने आप को मैनेज कर सकते हैं कि आज चौबीस घंटे में से कितने घंटे निचोड़ कर बाहर निकालने, तो वो चीजें आप लोगों को समझनी पड़ेगी। तो यहां से आप लोगों का जो डिप्रेशन है वो दूर होना स्टार्ट हो जाएगा, बड़ी आसानी से आप लोगों की जो चीजें हैं वो सुधरना स्टार्ट हो जाएंगी। एक काम और कर लो, एटलीस्ट थर्टी मिनट जो है अपनी लाइफ में एक्सरसाइज के रखो, और वो ऐसे होने चाहिए कि बॉडी में से पसीना निकल जाए। ये दो काम कर लोगे ना, आधे से ज़्यादा चीज़ें आप लोगों की सुधर जाएंगी। पर लेकिन इंसान जो है एक बड़ा सा पेड़ बना लेता है बीमारियों का, और फिर उस पेड़ की जो है वो जड़ें गलना स्टार्ट हो जाती हैं, और फिर क्या होता है, बर्बाद हो जाता है। जैसे कि अनहेल्दी ईटिंग, कुछ भी मिला खा लिया उठाकर, बीमारी क्या मुझे लगेंगी। इसी के साथ में अल्कोहल, ये शराब एक ऐसी चीज़ है, इंसान जो है कई बार आदत में पीने लगता है इसको। अभी एक बच्चे के द्वारा बोला गया कि सर आपकी वजह से सिगरेट छोड़ गई, मेरी वजह से नहीं यार, मेरी वजह से तो इतने सारे लोग वीडियो सुन रहे हैं, किस किस ने सिगरेट छोड़ दी, आप हैं, आपने एफर्ट डाला है इसलिए सिगरेट छोड़ी है। एक बच्चा कह रहा है कि सर अब जो है आंसर राइटिंग में मजा आने लगा है, आपने आंसर राइटिंग करना सिखा दिया। मैंने कुछ नहीं सिखाया यार, मैं एक ओनली मीडियम हूँ, एक छोटा सा मीडियम, काम करने वाले आप ही हैं। मैंने बोला सुबह छह बजे उठ जाओ, कितने बच्चे सुबह छह बजे उठ रहे हैं? जब मैंने पोल कराया था पंद्रह हजार लोगों से भी ज्यादा लोगों ने बोला था सुबह छह बजे उठेंगे, पर लेकिन अब उठ कितने रहे हैं? मुझे लग रहा है कि सात आठ हजार उठ रहे हैं लगभग, ठीक है। तो आप लोग खुद सोचें यहाँ पर, अगर यहाँ पर आप लोग खुद कमिटमेंट कर कर उसको फॉलो नहीं कर पा रहे हो, आप लोग फिजिकल एक्टिविटी कर ही नहीं कर पा रहे हो, मैं कह रहा हूं आप लोगों को पांच बजे उठ जाओ, पांच से छह तक अपनी एक्सरसाइज करो और फिर बैठकर जो है तुरंत अपना लेक्चर देख लो। आप लोग तंबाकू का यूज इतने सारे लोग कर रहे हैं जिसकी कुछ हद ही नहीं है। आज के में तंबाकू यूज करने की जरूरत ही नहीं है भाई साहब, पोल्यूशन इतना है मार्केट में, आप लोगों को <laughs> बीड़ी सिगरेट पीने की जरूरत नहीं है। वैसे देखा जाए तो हर एक इंसान के अंदर धुआं मिल जाएगा आप लोगों को, उस पर ऊपर से आप लोग तंबाकू पी रहे हो, तो ये ऐसी चीजें क्रिएट कर देती हैं जिसकी कुछ हद नहीं है। आप लोग बोलोगे सर इससे अच्छा फिर साधु संत बन जाएं, तो किसी भी चीज की ना आदत गंदी होती है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि किसी को अगर मान लीजिए शराब पीनी है तो ओकेजनली पी लो यार, किसी मतलब किसी किसी का शादी हो गई, किसी का जन्मदिन, या फिर किसी का कोई किसी का कोई अच्छा मोमेंट है, वहां पर पी लो, बर्थडे पी लो अपना बैठ के, अगर आप लोगों को लग रहा है पीनी है। अगर रेगुलरली आप लोग पी रहे हो तो फिर आप लोग जो है उस चीज के एडिक्टेड हो चुके हो, और एडिक्शन किसी भी चीज की लत जो होती है वो खराब होती है।
क्योंकि वो लत जो होती है वो इंसान को फिर बर्बाद करती है। तो ये आप लोगों को देखना है कि उसके साथ में डील कैसे करना है। तो ये चाहे बीड़ी सिगरेट हो, एक पी लिया ठीक है, मतलब, मतलब एक तरीके से कई सारे ऐसे हैं कि दिन में एक पी लिया उससे भी काम चल जाता है। स्मोकर बने हुए चैनी स्मोकर भाई साहब, तो कैसे काम चलेगा? गवर्नमेंट तो इनिशिएटिव लाती रहती है दुनिया भर के इनिशिएटिव। जैसे कि अगर मैं आप लोगों को बताऊं, गवर्नमेंट ने दुनिया भर के इनिशिएटिव स्टार्ट कर रखे हैं। National programme for prevention and control of cancer, diabetes, cardiovascular disease and stroke. तो इसके लिए अलग से प्रोग्राम है जिसको बोलते हैं N P C D C S. मतलब क्या है इसका मतलब है कि national programme for prevention and control of cancer, ठीक है। और यहाँ पर डायबिटीज, कार्डियोवास्कुलर डिजीज और स्ट्रोक। तो ये गवर्नमेंट ने तो प्रोग्राम लॉन्च कर दिया। कितने सारे लोग जो हैं इससे सीखकर चीजों को आगे लेकर चल रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे हेल्थ सेंटर यहाँ पर बना दिए। अफोर्डेबल मेडिसिन एंड रिहेबिलिटेशन जो यहाँ पर इम्प्लांट फॉर द ट्रीटमेंट अमृत करके लॉन्च कर दी यहाँ पर। प्रधानमंत्री मातृत्व जो प्रधानमंत्री स्वास्थ्य जो सुरक्षा योजना स्टार्ट कर दी, ठीक है। जन औषधि स्टार्ट कर दी यहाँ पर। ये सारी चीजें गवर्नमेंट करती रहेगी, पर लेकिन क्या रियलिटी में गवर्नमेंट का किया हुआ काम जो है वो आप लोगों के लिए काफी हो जा रहा है? ग्लोबल लेवल पर भी काम चल रहे हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, तीसरा गोल हेल्थ के बारे में बात करते हैं। भाई साहब हेल्थ सुधार लो। कितने सारे लोग अपनी हेल्थ सुधार रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से इंस्पायर होकर। वर्ल्ड हेल्थ असेंबली के बारे में बात करें, उसने भी यहाँ पर बोला प्रिवेंशन एंड कंट्रोल करना है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज को। 2013 से लेके 20 तक का काम ही नहीं चला, फिर और 10 साल बढ़ा दिया कि सुधरेंगे नहीं भाई साहब, अभी लगकर काम करना पड़ेगा, ये तो ढेठ हो चुके हैं। तो आप लोग समझ सकते हैं। तो इंसान जो है इतने सारे मर रहे हैं, जो डेटा मैंने आप लोगों को बताया। तो कोविड नाइन्टीन तो यार एक बीच में ठीक है, एक आ गया, वैसे तो चीजें चली रही हैं, तो कोविड नाइन्टीन भी आकर चला गया उसमें। तो इंसानों को अपनी हेल्थ जो है वो सुधारनी पड़ेगी। और सबसे बड़ा रीजन पता है इसमें क्या है? <laughs> अनहेल्दी ईटिंग पॉइंट नंबर 1, और दूसरा है अपनी जिंदगी में फिजिकल एक्सरसाइज को नहीं रखना। ये दो इतनी चीजें जिसकी कुछ हद नहीं है। अल्कोहल हर एक इंसान नहीं पीता है, अल्कोहल बहुत कम लोग पीते हैं, जो पीते हैं उनकी हेल्थ आप लोग खराब देखने को मिलेगी तबाको पर। लेकिन ये फिजिकल एक्टिविटी नहीं करना और अनहेल्दी ईटिंग, ये मैक्सिमम लोगों में आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो मैं तो आप लोगों को बता रहा हूं, अगर डॉक्टर बनना है आने वाले टाइम में तो भाई साहब डॉक्टर बन जाइए, करियर जो है बड़ा शानदार रहने वाला है। जिस तरीके की प्रवृत्ति इंसानों की चल रही है ना, मतलब डॉक्टर का करियर जो है मुझे एक ल्यूक्रेटिव करियर लग रहा है आने वाले टाइम में, कि वो इंसान जो है बहुत ही अच्छे से अपनी जिंदगी इंजॉय करेगा। और क्योंकि क्योंकि हमारी आदतें खराब हैं। जो आदतें वाला नेचर होता है ना, जो आदतें जो एक तरीके से ऐसी चीज होती है, नेचर होता है हमारा, उसके ऊपर काम करने की बात आती है तो इंसान अक्सर हार जाता है उसके सामने। खुद अपने आप को देख लो, डेली मन करता है कि एक्सरसाइज करें, पर लेकिन एक आध दिन बीच में, दो तीन दिन बीच में, नहीं यार आज नहीं करते हैं। तो ये आदत ही तो है। अगर आदतों के साथ में लड़ना सीख गए तो जिंदगी जो है वो ऐसे सुधर जाएगी कि आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। क्वेश्चन है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लो आप लोग यहाँ पर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज में। जेनेटिक, साइकोलॉजिकल, जो जो एक सॉरी फिजिकल आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसको जिसको फिजियोलॉजिकल बोलते हो, इन्वायरमेंटल और बिहेवियरल फैक्टर। तो ये सारे बोला जा रहा है कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज जो है, तो which of the following result, result कौन कौन से यहाँ पर अगर बात की जाए तो।
तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ए में बोला गया वन टू थ्री, बी में बोला गया टू थ्री फोर, सी में बोला गया वन थ्री फोर, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव। तो आप लोगों को नॉर्मली देखिए तो ये सारे फैक्टर आप लोगों को नजर आएंगे। लॉन्ग ड्यूरेशन तक जब आप लोगों की ये बीमारी चलती रहती है तो साइकोलॉजिकल भी, इसी के साथ में आप लोगों के शरीर के ऊपर भी, ठीक है, तो यहाँ पर जो फिजियोलॉजी होती है या फिर इन्वायरमेंटल और बिहेवियर फैक्टर भी आप लोगों को यहाँ पर, इवन जेनेटिक भी आप लोगों को यहाँ पर चेंज होते हुए नजर आएंगे। इस तरीके से टेंशन जो होती है ना, वो ये माना जाता है कि स्पर्म काउंट भी इंसान के कम कर देती है अगर वो ज़्यादा टेंशन में रहता है। इससे आप लोग लगाइए कितना ज़्यादा खतरनाक है। प्रेगनेंसी कंसीव करने में जो वुमेन्स होती हैं उनको प्रॉब्लम होने लगती है अगर वो टेंशन में रहती है, अल्कोहल का या फिर ऐसी किसी चीज़ का सेवन कर रही है। तो यहाँ से आप लोग समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा खतरनाक चीज़ें हैं ये। तो ये था पूरा आर्टिकल, पर आर्टिकल तो पढ़ा दिया, आर्टिकल पढ़ाकर काम खत्म नहीं हो जाता है। आप लोग ये बताओ कि अगर किसी के घर में आप लोग देखो आज के डेट में किस किस को बीमारियां हैं, कौन कौन सी बीमारियां हैं घर में, आप लोग उसको चेक करो और आप लोग उसमें क्या रोल प्ले कर सकते हो कि आप लोग इन बीमारी को अपने घर के किसी मेंबर के शरीर में से कम करो, या फिर अपने शरीर में, सबसे पहले तो आप लोग अपने शरीर में से कम करनी है। तो आप में से कितने ऐसे ऐसे फैमिली मेंबर हैं जो कि डेली एक्सरसाइज करते हैं, ये बताइए पहले। एक्सरसाइज कोशिश करो डेली करो यार, कोशिश क्या करो, कोशिश करने से चीज़ें जो हैं एक तरीके से कोशिश कोशिश में रह जाती हैं। एक कमिटमेंट करो कि करना है, एक डिसिप्लिन में लेकर आओ कि हाँ करना है, वो वाली चीज़ जब होगी तब मजा आएगा जिंदगी जीने में। वरना यार वो तो वही बात होगी, आंसर राइटिंग करना है, कोशिश करते हैं करने की। कोशिश क्या होती है यार, ये क्या तरीका होता है? जब खाना खाते हो तो कोशिश करते हो क्या खाने की, बोलते हो तुरंत खाना खाओ और तुरंत खा जाते हो, ठीक है। कपड़े पहनने की कोशिश करता हूँ, ऐसा होता है कि कपड़े पहनने की कोशिश कर रहे हो? ऐसा तो कभी नहीं होता, ठीक है। मोबाइल वहां पे रखा है, उसको उठाकर यूज करने की कोशिश करता हूं कि मैं यूज कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। कर नहीं पाओगे मोबाइल यूज, अरे पता भी नहीं चलेगा, घंटों यूज कर लोगे भाई। तो आप लोगों को कोशिश नहीं करनी है, ट्राई करना है। रियलिटी में आप लोगों को मतलब ट्राई मतलब एक तरीके से करना है उसको, ट्राई कर से नहीं करनी है, ट्राई करना है मतलब करना है उसको, ठीक है। आप लोगों को रेगुलर एक्सरसाइज करनी है और टाइम पर उठना है और टाइम पर सोना है। येस या फिर नो? How's the जोश? संडे को फंडे बनाते हुए स्टडी डे इसलिए बनाता हूं ताकि आप लोग जो है जोश से भरे रहें और सही तरीके से अपने टाइम को यूटिलाइज करें, ठीक है। फीडबैक जरूर दिया करो, लेक्चर कैसा लगता है, अच्छा या बुरा जैसा भी लगता है बताया करो यार, दिल पे नहीं लूंगा, अगर बुरा लगेगा तो आप लोग डिसलाइक कर सकते हैं। डिसलाइक का भी ऑप्शन है, आप लोग डिसलाइक करोगे तो मुझे पता चलेगा, हालांकि यूट्यूब ने उसको हटा दिया, पब्लिकली नहीं दिखता है, पर लेकिन क्रिएटर को पता चलता है जो कि लेक्चर बनाता है, ठीक है, कि कितने लोग डिसलाइक कर रहे हैं। तो पसंद नहीं आते तो डिसलाइक भी किया करो यार, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, तभी तो और चीज़ें इंप्रूव होंगी अगर चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं आप लोगों को, ठीक है। तो डिसलाइक किया करो जरूर अगर पसंद नहीं आ रहा है, अगर पसंद आ रहा है तो लाइक कर दिया करो, ठीक है। तो ये था पूरा लेक्चर। आर्टिकल जो है बेसिकली आप लोग यहाँ पर ये हो गया इसका, ये क्वेश्चन है, इसको आप लोग को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, अगर डाउट होगा तो उसको दूर कर कर आप लोगों को बढ़ना है, क्योंकि ये सारी चीज़ें फिर माइंड में रह जाती हैं और दिक्कत क्रिएट करती हैं, ठीक है। नीति आयोग का नाम सुना है आप लोगों ने? नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या होती है? अच्छा आप लोग ये बताओ, <laughs> ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया आप लोगों के लिए।
Question number one. Question number two आप लोगों से क्या पूछा गया? क्वेश्चन नंबर टू ये पूछा गया, नीति आयोग किसको रिप्लेस कर कर आया है? ये UPSC क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, अलग अलग एग्जाम में पूछेंगे, आप लोगों को यकीन नहीं होगा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछे जाते हैं। तो बताओ क्या है नीति आयोग की फुल फॉर्म और कब यहाँ पर ये रिप्लेस कर कर नई बॉडी बनाई गई है। अभी न्यूज़ में क्या है, स्टेट कह रहा है कि भाई साहब सेंट्रल गवर्नमेंट तुमने अपना तो नीति आयोग बना लिया कि हमारे पास में नीति आयोग है, पर लेकिन क्या स्टेट के अंदर कोई नीति आयोग जैसी चीज़ नहीं होनी चाहिए? क्या आप लोगों को शर्म नहीं आती या हमारे ऊपर रहम नहीं आता कि हमारे पास भी कोई ऐसी बॉडी होनी चाहिए, या फिर तुमको ज़िंदगी के मजे अपने आप ही लेने हैं, हमको वो मजे नहीं दिलाने हैं? तो ये बातें यहाँ पर चल रही थी। सेंटर ने बोला यार बोल तो सही रहे हो, पसंद आई तुम्हारी बात, अब तुमको भी यहाँ पर नीति आयोग जैसी बॉडी देखने को मिलेगी। तो उसी के बारे में यहाँ पर ये पूरा आर्टिकल है, ऑलरेडी क्वेश्चन ही बन चुके हैं, तो क्वेश्चन भी यहाँ पर बात करूंगा और बहुत सारी बेसिक चीज़ें भी आप लोगों को बताऊंगा जिससे आप लोग यहाँ पर समझ पाओगे। तो टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है यहाँ पर, अच्छे से आप लोग सुनिएगा, कोई भी कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले अगर बात करें यहाँ पर स्टेट जो है वो यहाँ पर इसके बारे में क्यों बात कर रहे हैं कि हमारे पास भी यार कुछ ऐसा होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि स्टेटों को ये लगता है कि हम भी ऐसी बॉडी बनाकर रखेंगे तो प्रॉपर प्लानिंग यहाँ पर हमारे पास में हो पाएगी, ठीक है। नाम क्या है? National institute for transforming India. तो अगर national institute of transforming India बन सकता है तो ऐसा भी तो बना सकते हैं कि state institute of for transforming India, यानी कि स्टेट के अंदर भी ऐसा इंस्टीट्यूट है जो कि INDIA में ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आ रहा है। क्या आइडिया कैसा लगा आप लोगों को? होना चाहिए येस या फिर नो, ये आप लोग बताइए। अभी बात करते हैं गवर्नेंस की बात की जा रही है यहाँ पर, और आप लोगों को पता है हमारा देश जो है वो 1947 में आज़ाद हुआ था। तो अगर बात करें जब हम लोग दो हज़ार सैंतालीस में यहाँ पर बैठे होंगे तो देश की सौवीं सालगिरह हम लोग सेलिब्रेट कर रहे होंगे, ठीक है। और बहुत सारे अभी हम लोग बाईस में बैठे हुए हैं, बहुत सारे तो हो सकता है कि आज की डेट में, खैर हमारी तो इतनी एज नहीं है, जो आज की डेट में ये काम करने के लिए सोच रहे हैं उनमें से बहुत सारे होना, ठीक है, ऐसी भी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो यानी कि आगे की चीज़ें सोचकर चल रहे हैं कि कम से कम अभी जो चीज़ें चेंज हुई आगे आने वाले टाइम में वो चीज़ें चेंज हो जाएं। एक विजन लेकर चल रहे हैं कि डेवलप कंट्री, यानी कि एक हम लोग को अपना देश जो आने वाले टाइम में एक उन्नत देश हम लोगों को बनाना है। उन्नत देश मतलब एक तरीके से एक डेवलप कंट्री हम लोग को डेवलप करनी है ताकि हर एक लोग जो है अपनी ज़िंदगी को अच्छे से एंजॉय कर सकें। तो उसी के चलते सिस्टम लाने की बात की जा रही है। इतना समझ में आ गया यहाँ पर। अभी कुछ बेसिक चीज़ें भी मैं आप लोगों को बताता हुआ चलूंगा जिससे कि आप लोगों के माइंड में जो कंफ्यूजन है वो दूर होते चले जाएंगे। सबसे पहले तो जब नीति आयोग के बारे में कोई बोले आप लोगों से कि आप लोगों को दो शब्दों में नीति आयोग बताना है कि क्या है, नीति आयोग को एक्सप्लेन कर दो दो शब्दों में, ठीक है, तो आप लोग बोलोगे बॉटम अप अप्रोच, काम खत्म। जैसे नहीं सुभाष चंद्र बोस जी से पूछा गया कि क्या है ये, इसके बारे में ऐसे लिखना है, तो वो एक सेंटेंस लिख दिया कि फूट डालो शासन करो, ऐसे खत्म, कहानी खत्म, खत्म, टाटा बाय बाय।
तो बॉटम अप अप्रोच, यानी कि जैसे ये पूरी वीडियो जब मैंने बनाई तो मैंने आप लोगों से पूछा कि इसमें क्या क्या चेंजेस आप लोगों को चेक करने हैं। कई सारे बच्चों ने बोला कि सर इस तरीके से चेंज कर दो, तो इसमें क्वेश्चंस डाले गए। इवन आप लोगों के लिए सी सेट का भी क्वेश्चन डाला गया, जो सी सेट का क्वेश्चन अभी आप लोगों को दिखाऊंगा तो वो रेगुलरली आप लोगों को अटेम्प्ट करना है। ये क्वेश्चन जो होते हैं वो इसलिए डाले जाते हैं ताकि आप लोग जो है एक अच्छी प्रैक्टिस कर सको। तो सी सेट के क्वेश्चन आप लोग जरूर अटेम्प्ट किया करो, ठीक है। इससे आप लोगों का डेली एक सी सेट का भी क्वेश्चन तैयार होता रहेगा। तो जो भी रेगुलर वीडियो में कनेक्ट हुए हैं वो इस चीज़ को मत भूलना, ठीक है। तो बॉटम अप अप्रोच का मतलब यह कि ग्राउंड लेवल पर लोगों से पूछो कि उनको क्या दिक्कत है और फिर ऊपर जाकर सॉल्यूशन निकालो कि इसके ये सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, मतलब प्रॉब्लम के सॉल्यूशन। और किसके साथ में, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, यानी कि संघवाद का ढांचा, यानी कि सेंटर और स्टेट मिलकर काम करो, ये बातें यहाँ पर बोली गई है। तो इसके चलते टीम INDIA बनाने की बात की गई जिसमें सेंटर और स्टेट मिलकर काम करेंगे, और नॉलेज हब इनोवेशन की बात की गई नीति आयोग के द्वारा। तो इसमें काम क्या किया गया कि प्रायोरिटी ये रखनी है कि स्टेट और यूनियन टेरिटरी को भी इन्वॉल्व करके चलना है, अपने हिसाब से काम नहीं करना है। इंटर स्टेट जो है वो मिलकर काम करेंगे, इंटर स्टेट जो है वो तो चलेगा ही चलेगा, इंटर स्टेट डिस्कशन चलेगा, सेक्टर में अलग अलग डिस्कशन चलेगा और फेडरल इश्यूज को यहाँ पर देखा जाएगा। तो ये बहुत सारे मुद्दे निकल कर आए। क्या प्लानिंग कमीशन ये काम नहीं करती थी? यार ये कट गया थोड़ा सा यहाँ से। <laughs> ऐसा करो अभी आप लोग काम चला लो, जब ये पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करोगे ना टेलीग्राम से, ठीक है, तब आप लोगों को ये कंप्लीट मिल जाएगी। अभी तो ये कट गई है थोड़ी सी, वैसे बता दूंगा मैं जो जो भी चीज़ें हैं यहाँ पर। ये बोला गया कि यहाँ पर नीति आयोग जो है ये एक एडवाइजरी थिंक टैंक है, पर लेकिन ये क्या था, ये एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी थी। तो यहाँ पर कई बार तो ऐसा लगता था कि फाइनेंस कमीशन जो है उससे भी कई सारी चीज़ें छोड़कर इसको यहाँ पर दे दी जाती थी, यानी कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर में भी कई बार इंटरफेयर करती हुई यहाँ पर नजर आती थी, ठीक है, ये देखने को मिला था। वाइडर एक्सपर्टीज है यहाँ पर, इसमें लिमिटेड एक्सपर्टीज आप लोगों को देखने को मिलती थी। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म यहाँ पर, यहाँ पर स्टेट का पार्टिसिपेशन जो था वो एनुअल मीटिंग में हुआ करता था बस, ठीक है। और ये कई बार रोते भी रहते थे, modi जी और जयललिता जी कई बार मीटिंग भी छोड़ के चले जाते थे, तो हल्ला हुल्ला चलता रहता था। सेक्रेटरिएट जो है वो इस तरीके से सीईओ जो कि अपॉइंट किया जाते हैं यहाँ पर किसके द्वारा, प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा, ठीक है। यहाँ पर क्या होता था, ये अपॉइंट किया जाते थे एक पर्टिकुलर प्रोसीजर के थ्रू। ये पूरा पॉलिटी के अंदर में मैंने प्लानिंग कमीशन ये डिटेल में नीति आयोग आप लोग ये कवर करा रखे हैं, अलग अलग चैप्टर हैं, अगर किसी को कोई डाउट होगा तो जाकर देख लेना। बॉटम अप अप्रोच यानी कि नीचे से पूछते हैं लोगों से और ऊपर तक चलते हैं, टॉप पे बैठ के पॉलिसी बना दी और नीचे आके इंप्लीमेंट कर दिया, ये गलत चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती थी, ठीक है। यहाँ पर जो बोला गया एक प्रॉपर यहाँ पर बोला गया कि नोट नोट एक तरीके से पोजेस मैंडेट टू एक तरीके से इम्पोज पॉलिसी, ठीक है। यहाँ पर क्या करते थे, पॉलिसी बनाई और कई बार सेम चीज़ें अप्रूव कर दी, सारे स्टेट में इंप्लीमेंट करनी है, वो दिक्कतें देखने को मिलती थी।
तो कई सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती थी। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बोला, it does not have power to allocate fund, इसके अंदर कोई पावर नहीं थी, पर इसको फंड की पावर दे दी। मैंने बोला फाइनेंस कमीशन की पावर छीन ली थी यहाँ से, ऐसा लगता था। फाइनेंस कमीशन किस आर्टिकल के अंदर में आता है ये देखेगा, और रिविजन भी कर सकते हैं फाइनेंस कमीशन वाले चैप्टर का, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग समझ सकते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकते हैं, तो कल को कोई भी कंफ्यूजन यहाँ से नहीं होना चाहिए, तो इसलिए मैंने आप लोगों को बता दिया। और बाकी जो पीपीटी है ये ये पूरा आप लोगों को मिल जाएगी, उसमें जब पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करेंगे तो उसमें प्रॉपर मैं प्रोवाइड करा दूंगा। अब स्टेट ये कह रहे हैं कि हमको भी नीति आयोग जैसी बॉडी होनी चाहिए। तो स्टेट जो है वो हमारे देश में ग्रोथ के ड्राइवर हैं, ग्रोथ के इंजन माने जाते हैं। तो अलग अलग स्टेट जो है वो चाह रहे हैं कि यार हमारे बारे में भी कुछ सोचो, हम भी एक तरीके से इसी परिवार का पार्ट है, तुम तो यार अपने अपने मजे ले रहे हो, ऐसा मत करो। तो उसी के चलते यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो स्टेट इसमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है और खासकर कई सारे स्टेट ने तो बोल दिया कि भाई साहब हम तो बनाएंगे। तो उसके चलते यहाँ पर ये बातें आ रही है कि स्टेट के अंदर में हम लोग को ग्रोथ लेकर आना है। तो इसमें कर्नाटका, इसी के साथ में आप लोग उत्तर प्रदेश, वो राज्य देखने को मिलेंगे, मध्य प्रदेश जहाँ पर मैक्सिमम बीजेपी की गवर्नमेंट है, तो वो मिलकर अभी आगे आए हैं। 8 से 10 स्टेट वो चाह रहे हैं कि हम लोग इसको बनाएंगे बॉडी को, और मार्च 2023 में इनके द्वारा टारगेट रखा गया है इसको बनाने के लिए, ठीक है। महाराष्ट्र, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, गुजरात, वे भी बोल रहे हैं कि जल्दी से जल्दी इसका पार्ट बन जाएंगे, तो ऐसा कुछ बोला गया। तो इसके चलते स्टेट इंस्टीट्यूट फॉर ट्रांसफॉर्मेशन उसका नाम रखने की बात की जा रही है। मुझे तो ये लग रहा था कि ये रखना चाहिए कि state institute for transforming India, ठीक है, पर लेकिन इनके द्वारा बोला गया कि स्टेट इंस्टीट्यूट फॉर ट्रांसफॉर्मेशन। तो इसके चलते यहाँ पर देखने को मिलेगी कई सारे प्रोफेशन आएंगे, प्रोफेशनल जो पर्सन आएंगे वो आएंगे यहाँ पर। प्रॉपर स्टेट के अंदर में पॉलिसी क्या बनानी है उसको देखा जाएगा, मॉनिटर किया जाएगा जो भी चीज़ें चल रही हैं क्या सही है क्या गलत है, और आगे किस तरीके से इंप्रूव करना है उसके लिए भी सजेशन यहाँ पर दिया जाएगा। तो ये काम आप लोगों को यहाँ पर ये स्टेट के अंदर बॉडी करती हुई नजर आएगी। तो ये है इंपॉर्टेंट जो कि आप लोग याद रखिएगा, जिसके चलते आप लोग को कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, कल को क्वेश्चन बन जाए तो माइंड में क्लैरिटी आप लोगों को इसको लेकर होनी चाहिए, ठीक है। अभी मैं आप लोगों से यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दिखाऊंगा, आप लोग बोलोगे क्या बात कर रहे हो सर, UPSC में क्वेश्चन पूछा गया, 2015 में क्वेश्चन पूछा गया। क्या पूछा गया यहाँ पर कि बोला गया कि भारत सरकार ने नीति आयोग की स्थापना निम्न में से किस स्थान को मतलब एक तरीके से रिप्लेस करके की है, ठीक है। तो बोला गया यहाँ पर क्या क्या आप लोग देख लो खुद ही, यहाँ पर इतना ऐसा क्वेश्चन ही पूछा गया। तो मानव अधिकार आयोग, ह्यूमन राइट कमीशन, वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन, लॉ कमीशन, या फिर यहाँ पर विधि आयोग यानी कि योजना आयोग, प्लानिंग कमीशन। तो आंसर क्या है, योजना आयोग, प्लानिंग कमीशन। तो ऐसे क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों से पूछे गए। एक और क्वेश्चन 2019 में पूछा गया, नीति आयोग मैंने अभी बताया नीति बनाने का काम करती है, तो यहाँ पर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया कि अटल इनोवेशन मिशन जो है वो किसके अंदर में सेटअप किया गया है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया नीति आयोग। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन फ्रेम किया गया है नीति आयोग के बारे में। बोला गया कि इसका जो काम है वो बॉटम अप अप्रोच को लेकर है, यानी कि नीचे से ऊपर को चलते हैं। जो विजन है वो मिनिमम गवर्नेंस यानी कि गवर्नेंस यानी कि सपोर्ट जो है कम मिलनी चाहिए और मैक्सिमम गवर्नमेंट यानी कि ज़्यादा लोग होने चाहिए।
कॉमन सेंस से बताओ क्या है। <laughs> ये basically two hub, team India hub और इसी के साथ में नॉलेज एंड इनोवेशन हब पर काम करता है। सही आंसर क्या है? One two two three one three और इसी के साथ में ऑल ऑफ द अबो। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है यहाँ पर। ये मैक्सिमम गवर्नेंस होता है और मिनिमम गवर्नमेंट होता है। तो ये तो आप लोगों ने कई बार modi जी के भी मुंह से सुना होगा। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, आंसर सी हो गया। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे आते हैं, अगर ढंग से थोड़े से भी उस पर ध्यान देकर चलोगे तो कोई भी कंफ्यूजन देखने को नहीं मिलेगा और अच्छे से चीज़ों को अटेम्प्ट भी कर पाओगे। ओके दोस्तों, एक कहावत आप लोगों ने कई बार सुनी होगी कि justice is delay like justice is deny, यानी कि अगर आप लोगों को न्याय मिलने में देरी हो जाती है तो वो न्याय न्याय नहीं रह जाता है। मतलब एक इंसान है, उसने किसी का मर्डर कर दिया है, मर्डर करने के बाद में उसको सजा सुनाई जा रही है और उसको सजा सुनाते सुनाते जो है जिस डेट में मर्डर किया है उसके बाद में उसको चालीस साल लग गए। चालीस साल बाद उसको सजा मिल रही है और पता चला पांच साल पहले वो इंसान मर चुका है। तो फिर क्या मतलब है इस चीज़ का? तो इसका कोई मतलब रह नहीं जाता है। तो इसीलिए कहते हैं जस्टिस जो डिले होता है इसका मतलब तो मतलब मिला ही नहीं है। तो इसलिए कहते हैं कि टाइम पर जस्टिस मिलना ये अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है। तो ऐसे ही यहाँ पर बात करें, आप लोग को इन्फॉर्मेशन मांगने जा रहे हैं, आप लोगों से इन्फॉर्मेशन की जरूरत है। तो हमारे देश में एक कानून है जिसको बोलते हैं आरटीआई। आरटीआई बोले तो राइट टू इन्फॉर्मेशन, यानी कि आप लोगों का अधिकार है कि आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन मिले। इसके लिए हमारे देश में एक प्रॉपर कानून भी बनाया गया है। ये काफी बड़ी बात है अपने आप में कि ये कानून बनाना पड़ा लोगों को इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। मतलब नॉर्मली तो गवर्नमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए ना कि कुछ भी है तो गवर्नमेंट को रेस्पॉन्सिबली लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचानी चाहिए कि भाई साहब आप लोगों का अधिकार है, आप लोगों को तो इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए। पर लेकिन गवर्नमेंट से जबरदस्ती लोगों को इन्फॉर्मेशन लेनी पड़ती है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। तो ये फंडामेंटल राइट हो जाते हैं। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछूंगा, बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन है। हालांकि ऐसे क्वेश्चन अगर आप लोग देखोगे, आप लोगों को जनरली स्टेट पीसीएस के अंदर और UPSC के अंदर देखने को मिल जाते हैं स्टेटमेंट के तौर पर भी। ठीक है, बात की जा रही है कि राइट टू इन्फॉर्मेशन जो एक्ट है ना, जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आप लोगों को देखने को मिलता है, तो यहाँ पर हमारे संविधान राइट टू इन्फॉर्मेशन जो एक्ट है यहाँ पर बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, मतलब कानून नहीं है पर लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आप लोगों को यहाँ पर इससे रिलेटेड कौन से आर्टिकल देखने को मिलते हैं ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, याद रखिएगा किस आर्टिकल के तहत आता है। दो आर्टिकल है, एक तो आर्टिकल आप लोगों को पहले तो फंडामेंटल राइट में जाओ आप लोग पार्ट थर्ड में, तो वहां पर आप लोगों के लिए आर्टिकल बारह से लेके अनुच्छेद बारह से लेके अनुच्छेद पैंतीस यानी कि आर्टिकल पैंतीस तक का आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है यहाँ पर, वो ये है कि आर्टिकल उन्नीस जो है ना वो किस बारे में बात करते हैं, याद आ रहा है कुछ? वो राइट टू फ्रीडम के बारे में बात करते हैं। तो right to freedom of speech and expression article nineteen का फर्स्ट जो आप लोगों को देखने को मिलेगा उसके अंदर आप लोगों के लिए निकल कर आता है। और इसी के साथ में right to freedom of expression तो बात कर ली आर्टिकल नाइनटीन में। आप लोग अपनी लाइफ को अच्छे से एंजॉय कैसे कर सकते हो, यानी कि आपकी पर्सनल लिबर्टी, आप लोगों की लाइफ जो है उसके बारे में बात करें तो आर्टिकल इक्कीस वो कब होगा, जब आप लोग किसी चीज के बारे में इंफॉर्मेशन मिले। तो यहां पर बोला गया कि राइट टू इंफॉर्मेशन जो है उसके बारे में अगर बात करें वो फंडामेंटल राइट में इंक्लूड नहीं है, पर लेकिन ये प्रोटेक्ट किया जाता है यहां पर इन दो आर्टिकल के द्वारा। ठीक है, यानी कि हमारे संविधान के अंदर इंक्लूड नहीं है राइट टू इंफॉर्मेशन, ये याद रखना। जब आप लोग अपने जो आर्टिकल पढ़ोगे जाकर फंडामेंटल राइट में तो वहां पर देखने को नहीं मिलेगा। पार्ट थर्ड में जाओगे ना, फंडामेंटल राइट लिखे हुए आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक का, उसके अंदर में कहीं भी आप लोगों को राइट टू इन्फॉर्मेशन नहीं देखने को मिलेगा। वहां पर राइट टू इक्वलिटी है, राइट टू फ्रीडम है, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है, राइट टू जो बेसिकली फ्रीडम ऑफ रिलीजन है जो भी बताया था, कल्चर के राइट है आर्टिकल 19 और 30 के अंदर में, राइट जो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज है आर्टिकल 32 में, राइट टू जो मैंने अभी इक्वलिटी बताया आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक का है, राइट टू फ्रीडम आप लोगों को 19 और 29 से 19 से लेकर 22 तक देखने को मिलेगी, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन खासकर जिसमें कई बार फोकस करता हूं 23, 24, 24 में क्या आता है बताओ जरा। <laughs> बड़ा ही प्यारा सा आर्टिकल है वो, ठीक है। तो बच्चों को कैसे चाइल्ड लेबर से बचाना है उसके ऊपर फोकस करता है, ठीक है। आप लोगों को ये बताना है कल्चर के राइट कौन कौन से आर्टिकल में, तो यहां पर कहीं भी उस पार्ट थर्ड के अंदर में ये नहीं लिखा हुआ है कि राइट टू इंफॉर्मेशन जो है वो एक फंडामेंटल राइट है, लेकिन फिर भी इसको यहां पर पावर दे रखी है कि प्रोटेक्ट किया जाएगा कि अगर किसी को इंफॉर्मेशन चाहिए तो भाई साहब उस तक वो इंफॉर्मेशन पहुंचनी चाहिए। तो इसलिए यहां पर कहते हैं कि not included as a fundamental right in constitution, ठीक है। It protects the fundamental rights, एक तरीके से फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन उसको यहां पर प्रोटेक्ट करता हुआ ये आप लोगों को नजर आएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आप लोग याद रखिएगा। ये कब का राइट है अगर कोई आप लोगों से पूछ बैठे, ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मुझे हमेशा याद आ जाता है। राजस्थान पीसीएस के अंदर में यहाँ पर ये प्रीलिम्स के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, और UPSC के अंदर भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा चुका है। उन्होंने क्या पूछा था कि ये जो आर्टिकल है ये बेसिकली सॉरी ये जो बेसिकली कानून है बनाया किस दिन गया था, एनेक्ट कब किया गया था, तो उसके लिए डेट पूछ ली गई। तो 15 जून 2015 में इसको बनाया गया, यानी कि डेट पूछ ली 15 जून, ठीक है। फिर पूछा यहाँ पर इसको असेंट कब मिली थी यहाँ पर, तो मिली थी 22 जून, ठीक है, 2005 में, ठीक है। फिर पूछा गया यहाँ पर कि बेसिकली यहाँ पर ये इंप्लीमेंट कब किया गया, तो यहाँ पर 12 अक्टूबर को इंप्लीमेंट किया गया। तो 15, 12, 22 ये डेट भी पूछ ली जाती है कई बार, अगर थोड़ा सा ज्यादा ही खुन्नस खाया हुआ इंसान कोई आ जाता है, ठीक है, <laughs> तो वो एक तरीके से गुस्सा निकालता है, बताओ क्या कर, क्या करेगा वो इनका। ये पूछे तो समझ में भी आ रहा है कुछ अच्छी बातें पूछ रहा है, ऐसी ऐसी बातें पूछ लेता है, क्या ही कर ले ऐसे इंसान का, ठीक है। चलिए जो भी है उसकी जिंदगी है, उसका काम है। हमारे देश में 2005 में आया, पर लेकिन क्या इससे पहले कोई ऐसा कानून नहीं था? तो याद रखिएगा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बनाया गया था, जिसको ओएसए आप लोग बोलते हो। वो जो एक्ट है वो बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा 1923 का, यानी कि अंग्रेजों के जमाने का जेलर है वो जो एक्ट बनाया गया था। तो पहले यहाँ पर ऐसा नहीं कि हमारे देश में कोई ऐसा कानून था ही नहीं, तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट यहाँ पर फॉलो किया जाता था, ठीक है। हालांकि अभी recently right to information act को अमेंड किया गया जो कि 2019 में, तो अब अमेंडेड वर्जन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। कई सारे लोग तो ये कह रहे हैं कि इनकी पावर छीन ली, बिल्कुल एक तरीके से नहीं, एक तरीके से इनका वधियाकरण कर दिया इस एक्ट का, यानी कि एक तरीके से इनके अंदर पावर ही नहीं रही है। तो ऐसी चीजें भी आप लोगों को देखने को मिलती है। पर लेकिन जो भी पावर है या फिर पावर नहीं है वो एक अलग बात है। अभी यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि 3 लाख के करीब यहाँ पर काउंटिंग अगर बात करें यहाँ पर जो आज के डेट में आरटीआई की जो प्ली पड़ी है लोगों की, यहाँ पर उनको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है, ये काफी ज्यादा खतरनाक है जो कि सोचने के लिए मजबूर कर रहा है। क्यों?
क्योंकि जब कानून बनाया गया था 2005 में, अभी हम लोग खड़े हैं 2022 में, ठीक है। तो अगर आप लोग मोटे मोटे तौर पर देखोगे तो 17 साल यहाँ पर इसको कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। तो 17 साल में अगर देखेंगे तो लगभग सवा तीन लाख के करीब शिकायतें जो अपील है वो पेंडिंग पड़ी हुई हैं। तो इस कानून को लाने का कोई मतलब रह गया कि लोगों की अपील जो है वो पेंडिंग पड़ी हुई है, पेंडेंसी केस इतनी ज्यादा हो गई यहाँ पर, तो ये सोचने के लिए मजबूर कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। बोला जा रहा है कि बहुत सारे रीजन है इसके लिए। अगर आप लोग बात करोगे, एक तो यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उनकी पोस्ट कई बार खाली पड़ी रहती है, यहाँ पर उनको भरते ही नहीं है, ठीक है। हाईएस्ट नंबर अगर बात करेंगे आप लोगों को ये अपील जो है वो महाराष्ट्र सबसे टॉप पर है, ठीक है। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा ही अपील, पहले नंबर पर महाराष्ट्र चल रहा है जो कि इंफॉर्मेशन देने के लिए तैयार नहीं है। दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश आप लोगों को देखने को मिलेगा और तीसरे नंबर पर आप लोगों को कर्नाटका देखने को मिलेगा। ये टॉप थ्री राज्य हैं जहां पर लोगों को इंफॉर्मेशन से वंचित किया जा रहा है। आरटीआई के तहत उनकी उनकी जो एक तरीके से एप्लीकेशन है वो पेंडिंग पड़ी रहती है, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर है, जो कि ये तीन राज्य याद रखिएगा। उसने यहाँ पर एक शब्द यूज किया है defunct, D F D E F U N C T. तो इसका मतलब ये होता है कि एक तरीके से मृत हो चुके हैं इंफॉर्मेशन कमिश्नर यहाँ पर। बेसिकली यहाँ पर बहुत सारे इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो हैं वहां पर काम ही नहीं किए जा रहे हैं और वुमेन की रिप्रेजेंटेशन आप लोगों को ओनली फाइव परसेंट या फिर उससे भी नीचे देखने को मिलेगी, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी यहाँ पर पेनल्टी तरीके की इंपोज नहीं की जा रही है, पेंडिंग पड़े हुए हैं केस पर कोई पेनल्टी नहीं लग रही है, इंसान पेनल्टी के नाम पे भी डरने लगता है, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा किसी को बोल दो कि एक तरीके से यहाँ पर ये टैक्स लग रहा है, वो टोल टैक्स से भी बचा बचा के लेने लगता है जरा सी देर में। आप लोगों ने चीजें देखी होगी, ठीक है। तो ये क्या होता है, इंसान जो है वो पेनल्टी से डर, डर, काफी ज्यादा डरता है यहाँ पर कि पेनल्टी नहीं लगनी चाहिए, ठीक है। इसी के साथ में जो केस का जो डिस्पोजल है उसका रेट तो काफी कम है इसी के साथ में कई बार मिस इन्फॉर्मेशन भी हो जाती है, जो मांगी गई वो इन्फॉर्मेशन भी नहीं मिल पाती है लोगों को, ऐसी भी कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक है। तो ई फाइलिंग फैसिलिटी जो है यहाँ पर वो सारे आरटीआई में आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये भी दिक्कतें यहाँ पर निकल कर आती है। यहाँ पर लगभग बोला जाए कि ओनली 11 इंफॉर्मेशन कमिश्नर 29 में से जहां पर यहाँ पर ये फैसिलिटी अवेलेबल है, ताकि लोग जो है फाइल ही नहीं करेंगे तो इन, इन चीजें नहीं आएंगी और चीजें नहीं आएंगी तो इनको आंसर नहीं देना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें यहाँ पर निकल कर आ रही हैं जिसके ऊपर फोकस देने की जरूरत है, वरना दिक्कतें काफी ज्यादा यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, जिसके चलते आने वाले टाइम में प्रॉब्लम फिर देखने को मिल रही है। ये स्लाइड काफी इंपॉर्टेंट है, इसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। जो यहाँ पर 2005 का कानून था और अभी रिसेंटली 2019 का जो कानून आया उसमें क्या क्या चेंजेस किए गए हैं यहाँ पर, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो है और इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो है will have the tenure of five year. Centre notify करेगा कि उनका कितना टेन्योर रहना है। आप लोगों को ये देखने को मिलेगा जैसे जैसे चीजें आप लोग पढ़ोगे, पहले पावर ज्यादा थी उसके हाथ में, अभी यहाँ पर उसको बेसिकली पावर कम करता हुआ यहाँ पर जा रहा है। पहले पांच साल फिक्स कर दिया, एक बार आ गया तो मजे लेके जाएगा अच्छे से एंजॉय करके, और यहाँ पर क्या हो गया, सेंटर डिसाइड करेगा। यहाँ पर बोला गया कि इनकी जो सैलरी है खासकर सीसीआई की जो पे की जाएगी वो इक्विवेलेंट रहेगी सेंट्रल आईसीएस और इसी के साथ में स्टेट के जो आईसीएस हैं इक्वल टू किसके यहाँ पर इलेक्शन कमीशन, जो इलेक्शन कमीशन है ना उसके, या फिर स्टेट की बात करें तो स्टेट के इलेक्शन कमिश्नर। बोला गया सैलरी एंड अलाउंसेस जो है ऑफिसर की वो डिटरमाइन की जाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी कि फिर से सेंट्रल गवर्नमेंट के अंगूठे के नीचे इनको ले जाकर रख दिया। अब जब सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, मान लीजिए अब मैं कहीं पे जाके जॉब कर रहा हूँ, ठीक है, और वहां पे वो बोलने लगे जिस इंसान के पास में मैं जॉब कर रहा हूँ कि भाई साहब देख यार वीर, अगर लेक्चर लेगा तो लेक्चर लेगा तो सैलरी मिलेगी और लेक्चर नहीं लेगा तो सैलरी नहीं मिलेगी, ठीक है। वो मुझे डेली ऐसी बातें बोलने लगे, ठीक है। और यहाँ पर लेक्चर के अंदर में मेरी जरा सी बुराई नहीं होनी चाहिए, ठीक है, मतलब एक तरीके से मेरी बड़ाई बड़ाई होनी चाहिए, कहीं पर बुराई करी तो पैसे काट लूंगा, ठीक है। अब आप लोग खुद सोचो, आप लोग क्या करोगे उस पोजीशन में आके। आप लोगों को भी घर चलाना है, आप लोगों के भी घर पे जो है परिवार है आप लोगों का, आप लोगों के भी कुछ खर्चे हैं, आप लोगों की भी जिंदगी चलनी है आगे। तो इस तरीके से आप लोग क्या करोगे, उस इंसान के हिसाब से काम करने स्टार्ट कर दोगे। तो ये कंडीशन क्या होगी, कंडीशन यहाँ पर ये होगी कि एक इंडिपेंडेंसी जो होती है ना वो नहीं यहाँ पर रह पाएगी। जैसे कि अभी मैं फिलहाल यहाँ पर बैठा हूँ, एक गवर्नमेंट के कानूनों को ध्यान में रखते हुए, बस बाकी जो भी मेरे मन में आता है मैं वो एक्सप्लेन करता हूँ, अपने हिसाब से लेक्चर लेता हूँ, जिस टाइम आता है उस टाइम लेक्चर लेता हूँ। लेक्चर में कुछ ऊपर नीचे करना होता है, आगे पीछे कुछ लगाना होता है, वो अपने हिसाब से लगा लेता हूँ, मुझे किसी को कोई जवाब नहीं देना है, ठीक है। जी छः बजे लेकर आना है, साढ़े छः बजे, सात बजे, मतलब मुझे किसी के प्रति कोई जवाबदेही नहीं है, मेरी खुद के प्रति जवाबदेही है कि हाँ मुझे छः बजे लेकर आना है। मेरे से कोई पूछने के लिए बैठा है क्या कोई मेरे सर पे कि मेरा बॉस बैठा हो वो बोलेगा कि नहीं आज के बाद मैं यहाँ पे पढ़ाना छुड़वा दूंगा, तो वो कंडीशन आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगी। तो ये रियलिटी क्या है, रियलिटी क्या है कि इंडिपेंडेंट तरीके से जो इंसान काम करता है वो ज़्यादा प्रोडक्टिवली काम कर पाता है, अपनी क्वालिटी के साथ में काम कर पाता है, और वो बिल्कुल रियल रहेगा वहां पर, वो किसी का सब किसी के प्रेशर में आकर अपने जो सही चीज़ है उसको नहीं छोड़ेगा, अपने जो उसने खुद के अपनी जिंदगी में जो उसने एक रूल और रेगुलेशन बना रखे है, अपनी खुद की जिंदगी में उसने कुछ चीजें रख रखी हैं कि हाँ फॉलो करनी है, वो करेगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इसको समझ सकते हैं। पेंशन की फैसिलिटी यहाँ पर अवेलेबल थी, वो भी यहाँ पर बेसिकली रिमूव कर दी, ऐसा यहाँ पर चीजें देखने को मिल रही है। तो कहने का मतलब ये कि कहानी खराब कर डाली यहाँ पर, एक पर्टिकुलर जो पोस्ट थी उनको बिल्कुल गवर्नमेंट के नीचे लेकर आ गए, तो इसके चलते काफी सारी दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिलने लगी। इसीलिए बोला गया कि यहाँ पर ये बिल्कुल गलत है, ऐसे यहाँ पर चीजें नहीं होनी चाहिए। इसके बारे में पूरा एक चैप्टर कवर हो रहा है आप लोगों का पॉलिटिकल लक्ष्मीकांत का अगर देखोगे। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर 2005 में यहां पर लाया गया प्रॉपर में। मेंबर कौन रहते हैं, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर रहते हैं, और not more than 10 information commissioner, यानी कि आईसी जो है वो 10 से ज्यादा यहां पर नहीं रहेंगे। अपॉइंटमेंट जो की जाती है यहां पर ये प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है, इंटरेस्टिंग है, पर लेकिन प्रेसिडेंट अपने हिसाब से नहीं करते हैं, ऐसा नहीं कि अपने हिसाब से करेंगे प्रेसिडेंट साहिबा, यहाँ पर परमिशन लेनी पड़ेगी। परमिशन नहीं, एक काइंड ऑफ रिकमेंडेशन आएगी। प्राइम मिनिस्टर चेयरमैन रहेंगे, लीडर ऑफ जो लीडर ऑफ अपोजिशन है लोकसभा वो रहेंगे, और यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर जो कि नोट जो कि यहाँ पर नॉमिनेट किया जाता है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। तो सीधी सीधी बात है, तीन मेंबर की बॉडी रहेगी, अपोजिशन के लीडर रहेंगे, अपोजिशन की कौन सुन रहा है, जो प्राइम मिनिस्टर और यहाँ पर जो भी मिनिस्टर होंगे वो डिसाइड करेंगे, उसको अपॉइंट कर दिया जाएगा। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसलिए कई बार ये रहता है कि यहाँ पर गवर्नमेंट के खिलाफ जाने की हिम्मत ही नहीं रखते हैं, वो भी कंडीशन देखने को मिलती है।
सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसके बारे में बात करें, यहाँ पर एक तरीके से वो डिसाइड करती है वैसे, पर प्रिस्क्राइब किया गया कि 65 ईयर की एज यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी अर्लियर हो यहाँ पर जो डिसाइड करे या फिर 65 ईयर की age, not eligible to reappointment, ये भी कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीजें यहाँ से निकल कर आ रही है, तो आप लोगों के सामने है। कल को अगर क्वेश्चन पूछे कोई आप लोगों से तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और इवन प्रीलिम्स के क्वेश्चन भी आप लोगों से डिस्कस करूंगा। और यहाँ पर 2018 में UPSC ने मेंस का भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया गया, बोला गया कि right to information act is not all about the citizen empowerment alone, यानी कि ऐसा नहीं कि सिटीजन एम्पावरमेंट के लिए, it essentially एक तरीके से रीडिफाइन करता है द कॉन्सेप्ट ऑफ अकाउंटेबिलिटी। यानी कि आप लोग मेरे से पूछ रहे हैं कि सर डेली आपने बोला था कि वीडियो जो है छह बजे लेकर आऊंगा, ठीक है, पर लेकिन कभी कभी जैसे आप लोगों ने देखा एक आध दिन जो है बीच में वीडियो थोड़ा लेट हो गई, तो उसके पीछे रीजन क्या है, तो मेरी अकाउंटेबिलिटी एक तरीके से आप लोगों के लिए हो गई कि मैंने आप लोगों को बोला इस टाइम लेकर आऊंगा, पर लेकिन यार आज लेके नहीं आ पाया क्योंकि प्रोसेसिंग में जो है इतना ज्यादा टाइम लग गया कि मैंने सोचा ही नहीं था कितना टाइम लग जाएगा, मतलब साढ़े तीन घंटे प्रोसेसिंग में लग जाना, तो ये अपने ही आप में मेरे हाथ की बात नहीं रही और ये पॉसिबल नहीं है कि मैं इसके आगे कुछ कर पाऊँ। मेरा काम रहता है लेक्चर को रिकॉर्ड करना, मतलब पीपीटी तैयार होगी, उसके बाद में लेक्चर रिकॉर्ड हो गया, उसके बाद में डिकोड हो गया, और फिर लेक्चर अपलोड जब होगा, अब जैसे अपलोड करना स्टार्ट करूंगा मेरे हाथ में से कमांड चली जाएगी, ठीक है, फिर ये यूट्यूब के हाथ में कमांड आ गई। अब यूट्यूब इसको कैसे लेकर चल रहा है तो वो चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसीलिए कहता हूं मैं, आप लोग जब फीडबैक देते हो ना, उससे यूट्यूब को ये चीज़ों का पता चलता रहता है कि ये चीज़ें कैसी हैं, अच्छी हैं या फिर बुरी हैं। तो इसलिए कहता हूं कि लाइक, डिसलाइक, कमेंट, शेयर, ये चार तरीके हैं यूट्यूब का अपनी बातें बताने के, तो इनको आप लोग यूज़ कर सकते हो ताकि यूट्यूब को पता चले कि ये लेक्चर अच्छे हैं और वो फिर उसको अच्छे से ट्रीट करे। वरना कई बार तो बहुत सारी उल्टी सीधी हरकतें कर देता है, बहुतों को नोटिफिकेशन नहीं जाता है लेक्चर का। वो क्यों नहीं जाता है? क्योंकि लेक्चर के नोटिफिकेशन यूट्यूब किसको देगा, जो कि वीडियो को लाइक कर रहा है, तो इसका मतलब है कि इसको पसंद आ रही है, तो जो पसंद आ रही है तो उसी को तो नोटिफिकेशन भेजेगा। अब जो कोई लाइक नहीं कर रहा है उसको नोटिफिकेशन को भेजेगा क्योंकि इसको पसंद ही नहीं आ रही है। मतलब यूट्यूब का एक पैटर्न रहता है कि वो चीजें उसी को सेंड करता है जो इंसान जो उस चीज को पसंद करता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप लोगों को चाहते हैं कि आप लोग नोटिफिकेशन चाहिए तो ये काम आप लोग जरूर किया करो, और अगर ये नहीं करते हो तो फिर आप लोग टेलीग्राम पे कनेक्ट हो जाओ, वहां पर डायरेक्ट नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाता है। तो ये चीजें आप लोग फॉलो करो, ठीक है। यार जिस नेचर के अंदर हम लोग रहते हैं ना, वो बड़ी ही शानदार सी नेचर है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। उसके द्वारा बड़ा ही बैलेंस बनाया गया चीज़ों के अंदर में। अगर कहीं पर कुछ गड़बड़ होना स्टार्ट हो जाती है तो उसका इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। मतलब कहीं अच्छी चीज़ें हैं तो बता देगी और बुरी चीज़ें हैं तो बता देगी। कैसे बात की जा रही है यहाँ पर गैंगेटिक रिवर डोल्फिन के बारे में। गैंगेटिक रिवर जो डोल्फिन है यहाँ पर ये ये बेसिकली ऐसी मछलियाँ हैं जो कि साफ पानी में पाई जाती हैं। अगर कहीं पर पानी का लेवल जो है वो गंदा होने लगता है तो इनको पता चल जाता है और ये वहाँ से कल्टी मार लेती हैं, और जहाँ पर पानी अच्छा होता है वहाँ पर ये फिर से आ जाती हैं वापसी। तो अभी गंगा के अंदर में एक प्रोजेक्ट चला रखा है देश के अंदर में, नमामि गंगे प्रोग्राम। तो उसके चलते ये बोला गया कि वहाँ पर फिर से गंगा के अंदर में डोल्फिन जो है वो देखने को मिल रही है। डोल्फिन रिवर जो है वो हमारे देश का नेशनल एक्वेटिक एनिमल है।
जो कि INDIA, बांग्लादेश और नेपाल के अंदर में पाया जाता है नॉर्मली। इसके अंदर में आप लोगों को यहाँ पर एको लोकेशन, ये पर्टिकुलर आप लोगों को एक सिस्टम देखने को मिलेगा जिसके थ्रू यहाँ पर ये चीज़ों को देखती है। नॉर्मली ये ब्लाइंड यानी कि अंधी होती है, मतलब कई सारी ऐसे नेचर में प्राणी हैं जो कि देख नहीं पाते हैं, तो उनके लिए यहाँ पर एक सिस्टम क्रिएट कर रखा है जिसको आप लोग यहाँ पर एको लोकेशन के नाम से जानते हैं। इससे डायरेक्ट आप लोगों से साइंस एंड टेक के अंदर में क्वेश्चन भी पूछा सकता है कि ये होता क्या है। आप लोग यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये एक प्रकार की, ये बेसिकली एक नेचुरल सोनार सिस्टम आप लोग बोल सकते हैं। जैसे आप लोग की रडार काम करती है, वही सिस्टम यहाँ पर इन जीव जंतुओं के अंदर देखने को मिलता है। ये क्या करते हैं यहाँ पर, ये एमिट करते हैं एक तरीके की साउंड, और वो साउंड अगर बाउंस बैक होती है, यानी कि जहाँ पर टकरा कर फिर वापस आती है, तो ये उसकी इको फील करते हैं और इनको पता चल जाता है कि सामने कुछ है, यानी कि इनका टारगेट है या फिर जो भी है कुछ खतरा है, तो उससे चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाते हैं। तो ये होता है बेसिकली एको लोकेशन। ये आप लोगों को चमगादड़ में या फिर वेल्स में देखने को मिलेगा। और आप लोगों ने अगर the core movie देखी है, बड़ी शानदार मूवी है the core, उस मूवी के अंदर में दिखाया गया कि जो वेल्स होती हैं वो वहाँ पर जब कूद रही होती हैं तो लास्ट का है, बिल्कुल लास्ट का सीन, वो कहता है कि है है यहाँ पर वेल्स हैं, तो मतलब एक तरीके से कि इसलिए यहाँ पर ये चीज़ें हो रही हैं, तो इसका मतलब नीचे वो हैं, तो यहाँ से वो अंदाज़ा लगा पाता है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि ये काफ़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है यहाँ पर जो कि नेचर के द्वारा क्रिएट की जाती है जीव जंतुओं के अंदर में। कंजर्वेशन स्टेटस जो है शेड्यूल वन में रखा गया है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, और आयुषियन स्टेटस इंडेंजर्ड है। और थ्रेटन क्या है, वही इंसान जो है वो पराकाष्ठा पार करते हैं और इनके एक तरीके से ना वही सब अपना जो इनकी पोचिंग वोचिंग और वो सारी चीज़ें चलती रहती है, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर ये एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकते हैं, रानीपुर टाइगर रिजर्व रिसेंटली अभी यहाँ पर उत्तर प्रदेश के द्वारा डिक्लेयर किया गया है, जो कि देश का फिफ्टी थर्ड, फिफ्टी थर्ड यहाँ पर टाइगर रिजर्व हो गया है। अब तक देश के अंदर में बावन टाइगर रिजर्व थे। अगर बात करें चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट जो है यहाँ पर, ये फोर्थ टाइगर रिजर्व आप लोगों को इसमें लोकेटेड देखने को मिलेगा, दुधवा, पीलीभीत और अमनगढ़ के बारे में, ठीक है। ये बुंदेलखंड रीजन जो है वहां पर आप लोगों को चीजें नजर आएंगी। ये लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर यहाँ पर पन्ना टाइगर रिजर्व जो कि मध्य प्रदेश के अंदर में है। तो एक कॉरिडोर डेवलप हो जाता है ताकि जीव जंतु जो है एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से जा सकें और उनको कोई दिक्कत न देखने को मिले, ओके। फाउंडेशन डे जो है हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश ये सेलिब्रेट किया जाता है फर्स्ट नवंबर को, तो ये काफी अच्छे से आप लोग सेलिब्रेट कर सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर modi जी के द्वारा यहाँ पर मानगढ़ धाम की जो गर्व गाथा उसके बारे में बात की गई, वो प्रोग्राम जो था वो यहाँ पर एड्रेस किया गया, तो ये याद रखिएगा। राजस्थान के बारे में बात की जा रही है बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। तो अगर राजस्थान से आप लोग आते हैं तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट स्टेट पीसेस में पूछ लिए जाते हैं। प्रेसिडेंट साहब के द्वारा इनोग्रेट किया गया seventh Indian voter week greater Noida के अंदर में, जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर में आता है।
सेंटर के द्वारा सिटीजनशिप ग्रांट की जा रही है, जो माइनॉरिटी आ रही है अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से, खासकर ये सिटीजनशिप एक्ट 1955 के हिसाब से यहाँ पर काम किया जाता है। अगर बात करूं यहाँ पर सिटीजनशिप के बारे में तो पॉलिटी में काफी डिटेल में आप लोगों को पढ़ा रखा है, जाकर वो चैप्टर रिवाइज कर लेना और ये बताना कौन से पार्ट में सिटीजनशिप के बारे में रखा हुआ है। डिपार्टमेंट ऑफ यूथ अफेयर जो है उसके द्वारा एनएसएस और एनवाईकेएस ऑर्गेनाइज कराया गया यूनिटी रन, ताकि देश के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर आप लोगों को पता है यूनिटी को मेंटेन रखा जा सके। ठीक है, टैक्स के बारे में बात की जा रही है तो कॉमन इनकम टैक्स रिटर्न के बारे में बात की जा रही है, तो उसके चलते यहाँ पर जो सीबीडीटी है उसके द्वारा एक ड्राफ्ट रिलीज किया गया है ताकि आसानी हो सके पब्लिक को कंसल्टेशन में। अगर बात करें इंडिया ऑस्ट्रेलिया जो है डिस्कस करिए, ये इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, इसके ऊपर आप लोग स्टार लगा लेना। India Australia economic cooperation and trade agreement, तो ये देखने को मिलेगा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। नेक्स्ट यहाँ पर ये जो आप लोगों को मैंने स्टार्टिंग में पिक्चर दिखाई थी कि पहचानो कौन, तो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी यहाँ पर जमशेद जे ईरानी, तो रिसेंटली अभी हमारे बीच में नहीं रहे, इनको अभी पद्म जो भूषण है वो कंफर्म किया गया था 2007 में, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है जिसके बारे में क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है, तो हल्का सा कम से कम याद रख सकते हैं। Second meeting Shanghai corporation organisation की डिटेल में डिस्कस करूंगा। वैसे मैं ये आप लोगों को वर्चुअल तौर पर देखने को मिली, जो कि इंडिया की साइड से जयशंकर साहब के द्वारा पार्टिसिपेट किया गया। इंडिया के द्वारा लगभग 2.5 मिलियन ये एजुकेशन, हेल्थ और जो बेसिकली इन सब चीज़ों के लिए पैलेस्टीन के रिफ्यूजी को दिया गया, जो कि एक सपोर्ट है इंडिया की साइड से। इंडिया के द्वारा यहाँ पर 200 व्हीकल दिए गए नेपाल को, नेपाल के इलेक्शन में सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए। साउथ कोरिया और यूएसए मिलकर यहाँ पर ये विजिलेंट स्टॉर्म याद रखिएगा, एक एक्सरसाइज है, पूछी जा सकती है किस किस के बीच में, तो यूएसए और साउथ कोरिया के बीच में। वैसे मंथली वीडियो में मैंने कई सारी एक्सरसाइज कवर की, आप लोगों ने देखा होगा। 50 से ज्यादा जो यूएन के मेंबर हैं कंट्री, उनके द्वारा बोला गया कि चाइना जो जिंगजियांग वाले रीजन में उगर कम्युनिटी के लिए काफी खतरनाक काम कर रहा है, तो उसके चलते ये न्यूज में है। तो ये एक पर्टिकुलर रीजन है चाइना का, और ये मुस्लिम माइनॉरिटी कम्युनिटी है जिसके ऊपर चाइना अत्याचार करता है। अगर बात करें यहाँ पर ये यूक्रेन के में रसिया के बाहर निकलने के बाद भी यहाँ पर जो अनाज वगैरह है वो बाहर भेजे जा रहे हैं, तो ये एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर बात की जा रही है कौन सी सिटी के द्वारा इंडिया कैम 2022 कॉन्फ्रेंस जो है वो होस्ट की गई, तो आंसर क्या बताइए, वीडियो को पॉज कर लिया करो। ठीक है, तो आंसर यहाँ पर क्या, ये है इसका बी, दिल्ली। ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ पर ये आप लोगों से पूछा जा सकता है, ये है बेसिकली रंजन गांव, जहां पर ग्रीनफील्ड इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर ये सेटअप किया जा रहा है। ये कौन से एरिया के अंदर में आता है ये बताओ, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात या फिर मध्य प्रदेश। तो ये आप लोगों को कहां पर देखने को मिलेगा, महाराष्ट्र के अंदर देखने को मिलेगा। ठीक है, नेशनल यूनिटी डे ये सेलिब्रेट किया था हमारे देश में, किस इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी की बर्थ एनिवर्सरी है, ये तो मैं आंसर बताऊंगा अभी नहीं, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट यहाँ पर आरबीआई के द्वारा लॉन्च किया गया है सेंट्रल बैंक जो डिजिटल टाइप करेंसी, तो ये कैसा है, रिटेल, होलसेल, कमोडिटी या फिर क्रिप्टो, तो ये होलसेल कैटेगरी में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में हल्का सा आइडिया रखेगा। सी सेट का क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर ये, इसको आप लोग अटेम्प्ट कर लेना। इसका आंसर जो है आप लोगों का क्या होगा, वीडियो को पॉज करके बताना, ये होगा। ठीक है, प्लेस इन न्यूज़ में आप लोगों के सामने यहाँ पर ये है, ये है लचलान लीवर। देखने में ये लगेगा कि INDIA के अंदर में है, नाम कुछ कुछ ऐसा लग रहा है आप लोगों को, ठीक है, लेकिन INDIA के अंदर में नहीं है, ये आप लोगों को ऑस्ट्रेलिया के अंदर में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। एग्जैक्ट लोकेशन आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी ऑस्ट्रेलिया के अंदर में। लगभग 1440 किलोमीटर लंबी ये रिवर आप लोगों के सामने एग्जैक्ट यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। लचलान जो है कनेक्टेड है यहाँ पर जो मुरे और डार्लिंग जो बेसिन है उसके साथ में, जो कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला है। ये डार्लिंग हो गई, ये मुरे से होगी, तो इसका एक जो बेसिन सिस्टम है वहाँ पर ये रिवर आप लोगों को नजर आएंगे, ठीक है। तो ये है टोटल आप लोगों के सामने, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर कंफ्यूजन होगा तो बताना, उसको दूर किया जाएगा। आप लोगों के सामने ये है आज की वोकेबलरी जो कि आप लोगों को अटेम्प्ट करनी है। पांच वोकेबलरी है, सेंटेंस फॉर्म कर लिया करो यार, अच्छा लगता है जब आप लोग सेंटेंस फॉर्म करते हो। करते ही नहीं हो सेंटेंस फॉर्म, बता दो, इनको लगाना बंद कर देता हूँ मैं अगर सेंटेंस फॉर्म करने में दिक्कत रहती है तो। क्यों नहीं करते हो ये बताओ। अच्छा मुझे सेंटेंस फॉर्म जरूर किया करो इनके ऊपर, ठीक है। आज के जो SLV कमांडो है यहाँ पर, ये इनका जो मैंने कमेंट भी पिन कर दिया था, देखना कितने शानदार तरीके से आंसर दिए गए, सिस्टमेटिक वे में आंसर देखना आप लोग यहाँ पर, तो आप लोग बेसिकली मनमोहित हो जाओगे जिसे आंसर दिए गए। ऐसे आंसर दिया करो यार, मजा आता है फिर देखकर आंसर, ठीक है। बेंजामिन नेतन्याहू के बारे में बात की थी, तो ये इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये था आज का डिस्कशन, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। फीडबैक जरूर देना, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, अगर डाउट होगा तो उसको क्लियर करना है। पीडीएफ सारी टेलीग्राम पर मिल जाती है, आंसर राइटिंग ग्रुप में आंसर पोस्ट कर दूंगा, अच्छे से अटेम्प्ट करना। तो नेक्स्ट वीडियो में तो तब तक के लिए बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।